हेलो हेलो हेलो, क्या हालचाल, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सबके सब बहुत बढ़िया हो, मज़े में हो। तो आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है determinants. ठीक है, पहले हम लोग determinants पढ़ेंगे, उसके बाद में अपन लोग matrices में जाएंगे। ठीक है, क्योंकि matrices पढ़ने के लिए determinant की कई सारी प्रॉपर्टीज हमें पता होनी चाहिए, क्योंकि डिटर्म-, matrices के अंदर determinants के भी कई सारे सवाल आते हैं। ठीक है, तो पहले अपन लोग क्या करने वाले हैं, determinants. और आज की क्लास में हम शुरू कर देंगे determinant, एकदम बेसिक से जाएंगे। ठीक है, स्टार्टिंग में कई सारी चीज़ें एकदम बेसिक बेसिक डिस्कस होगी कि मैट्रिक्स क्या होता है, determinant क्या होता है, determinant की वैल्यूज किस तरीके से निकाली जाती है, cofactor एंड माइनर के बारे में सीखोगे आप आज की क्लास के अंदर, और determinants की प्रॉपर्टीज के बारे में सीखोगे। ठीक है, तो इतने ज़्यादा भारी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे, बट थ्योरी और कॉन्सेप्ट जो आज की क्लास में देखने जा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा सुपर्ब होने वाली है ना, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है determinant एंड matrices के लिए। ठीक है, तो थ्योरी को अपन बहुत अच्छे से समझेंगे आज की क्लास में। तो I hope आप सबके सब रेडी हो, तैयार हो, शुरू किया जाए फिर। चलिए शुरू करते हैं। ओके, determinants. सबसे पहले determinants को समझने से पहले मैट्रिक्स के बारे में मैं आइडिया देना चाहूँगा। देखो, मैट्रिक्स ना आपकी आगे जाके लाइफ में भी काम आने वाला है। अगर आप प्रोग्रामिंग करोगे, कोडिंग करोगे, तो वहां पे matrices का बहुत बहुत ज़्यादा यूज आता है। ठीक है, अपन जो पिक्सल्स देखते हैं ना, pixel is a matrix only, है ना। और आप कोई कभी भी प्रोग्रामिंग करोगे तो जितने भी कलर्स हैं, है ना, तो वो कलर्स अलग-अलग कैसे आते हैं, बाकी सारे कलर्स को मिक्स करके आते हैं। तो प्रोग्रामिंग के अंदर भी matrices का बहुत ज़्यादा यूज़ है। तो क्योंकि हमने करी थी कॉलेज के फर्स्ट ईयर में प्रोग्रामिंग, तब पता चला था कि अरे मैट्रिक्स इतना काम का चैप्टर है, है ना, तो बहुत काम का चैप्टर है। ठीक है, तो सबसे पहले मैट्रिक्स होती क्या है, मैट्रिक्स का एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैं यहाँ पे देना चाहूँगा। मैट्रिक्स के बारे में देखो पूरी बात नहीं करेंगे आज के सेशन में ना, मैट्रिक्स का बस इतना ही, इतनी ही बातें करेंगे जितनी determinant के लिए जरूरी है, है ना। मैट्रिक्स का एक हल्का सा इंट्रोडक्शन दे दूंगा जो कि determinants के लिए आपके लिए जरूरी है। मैट्रिक्स के ऊपर पूरी चर्चा होगी, जब ये चैप्टर खत्म हो जाएगा तो मैट्रिक्स में खेलेंगे फिर अपन, है ना। अभी मैट्रिक्स के बारे में इतनी सी बात जान लो कि matrix is a rectangular array, a rectangular, ठीक है, रेक्टेंगुलर एरे ऑफ नंबर्स, ठीक है, and it is represented by, it is represented by these brackets. ठीक है, इस तरीके से अपन इसको रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे यहाँ पे ये एलिमेंट्स हो गए, ये, अ, एक एग्जांपल दे देता हूँ एक दो, कि जैसे 1 2 5 9 0 3, तो ये एक मैट्रिक्स हो गई, है ना। एक ये रेक्टेंगुलर, देखो रेक्टेंगुलर शेप दिखाई दे रही है ना अपने को, ये रेक्टेंगुलर शेप है, इसके अंदर क्या क्या है, नंबर्स है। यहाँ पे 1 2 5 9 0 3 क्या है, नंबर्स है। कोई भी नंबर हो सकता है यहाँ पे, रियल नंबर, इमेजिनरी नंबर, कोई भी नंबर आ सकता है। तो this is the rectangular array of numbers, है ना।
और अगर किसी के अंदर number of rows and column same हुई, सबसे पहले रोज एंड कॉलम के बारे में आपको बता दूं कि ये जो हॉरिजॉन्टल लाइंस है ना, इसको अपन रो बोलेंगे। जैसे ये पहली रो हो गई, ये दूसरी रो हो गई। Rows are the horizontal lines, rows are the horizontal lines. तो यहाँ पे दो रो है और कॉलम कितनी है, one two three, three column है, तो ये रेक्टेंगुलर शेप में आ गई है। इसी को ही अगर स्क्वायर शेप में देखें, जैसे one five three, two zero nine, five one two, इसे अपन बोलेंगे square matrix, है ना, square matrix. इसको अपन क्या बोलेंगे, square matrix. जब number of rows and number of column same हो जाते हैं तो उसको अपन square matrix बोलते हैं ना। Square matrix is basically number of rows is equal to number of columns. अगर ये दोनों सेम आ जाते हैं, अगर रोज एंड कॉलम सेम आ गए, स्क्वायर की शेप दिख जाएगी, तो इस टाइप की मैट्रिक्स को अपन square matrix बोलते हैं। रिप्रेजेंट कैसे, इस टाइप के बॉक्स से किया जाता है इसको रिप्रेजेंट, ठीक है। तो ये बस इतना इंट्रोडक्शन काफी है मैट्रिक्स का। Matrix is just a rectangular array of numbers. अब आगे बात करते हैं determinant की। Determinant क्या चीज है, ठीक है। matrices के बारे में आगे समय आएगा तब बात करेंगे, अभी determinants के बारे में अच्छे से बात कर लेते हैं। Determinant is a number, ठीक है। मैट्रिक्स तो अरेंजमेंट है किसी एलिमेंट्स का, है ना। Determinant is a number, है ना। Determinant is a scalar number, determinant is a is a scalar number associated only and only, only and only to square matrices, square matrices. ये जो square matrix है ना, इसको एक नंबर दिया गया है, उसी नंबर को अपन determinant बोलेंगे, ठीक है। तो determinant is a scalar number associated only and only to square matrices. सिर्फ और सिर्फ square matrices के साथ ही वो नंबर एसोसिएटेड होता है। सिर्फ और सिर्फ square matrices को ही वो सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि उसको वो नंबर मिल जाए, है ना। फोन नंबर नहीं है ये, ठीक है, ये एक स्केलर नंबर है जो कि एक square matrix को एसोसिएटेड है। अब वो नंबर कैसे निकालेंगे भैया, इसका determinant क्या है, ये square matrix है, इसका कुछ determinant होगा, उसके determinant की वैल्यू कैसे निकालेंगे, बस इसी के बारे में हम लोग अब चर्चा करने वाले हैं। तो I hope definition is clear to all of you. Okay, तो determinant with n rows and n column, determinant के अंदर number of rows and number of columns हमेशा क्या होती है, सेम होती है, ठीक है, क्योंकि square matrix को ही सौभाग्य प्राप्त हुआ है determinant रखने का, ठीक है। तो determinant के अंदर हमेशा ध्यान रखें number of rows and number of columns are same. इसकी जो रिप्रेजेंटेशन होती है कुछ इस प्रकार की होती है, मॉड्यूलस जैसा सा दिखेगा आपको, है ना, ऐसा सा दिखेगा, इसके अंदर कुछ नंबर्स होंगे।
और रोज जितनी होगी उतनी ही कॉलम्स होने वाली है। Rows are the horizontal lines, columns are the vertical lines. हमेशा ध्यान रखें, horizontal lines are row and columns are the vertical line. ठीक है, तो ये एक आपके सामने determinant रखा गया है जिसके अंदर एन रोज है एंड एन कॉलम है। ओके, ये हो गया पहली रो, फर्स्ट रो। ये जितने भी एलिमेंट्स हैं ये पहली रो के एलिमेंट हैं, और ये जितने भी एलिमेंट है ये सेकंड रो के एलिमेंट है, and so on, first second third and so on, this is the nth row. Okay, वैसे ही ये पहली कॉलम, ये दूसरी कॉलम, ये तीसरी column and so on up to this is the nth column of this determinant. Okay, अब इस determinant के अंदर अगर कोई भी नंबर रख रहे हैं ना, तो उस नंबर का एड्रेस होता है, है ना, ताकि अपन बता दें कि भैया इस पोजीशन पर कौन सा वाला नंबर बैठा है। तो हर नंबर का एक एड्रेस होता है, उस एड्रेस को रिप्रेजेंट करने का जो तरीका रहता है that is A I J. इस तरीके से अपन एड्रेस को रिप्रेजेंट करते हैं, जहां पे I is the row, J is the column. किसी भी एलिमेंट को रिप्रेजेंट करने का तरीका रहेगा A I J, where this is an element of ith row and jth column. A I J is an element of ith row and jth column. Okay, जैसे कि ये इस एलिमेंट को देखो, इसका एड्रेस क्या हो गया ए वन वन, क्योंकि ये फर्स्ट रो में एंड फर्स्ट कॉलम में है। और इसके बारे में देखो, ये है तो फर्स्ट रो में, बट अब ये सेकंड कॉलम में आ गया, तो देखो रो तो वन ही लिखी है, कॉलम यहाँ पे सेकंड हो गई। फिर नेक्स्ट वाला ए वन थ्री हो जाएगा, नेक्स्ट वाला ए वन फोर हो जाएगा, क्योंकि है तो सारे फर्स्ट रो के अंदर ही, कॉलम बदलती जा रही है ना, इनकी कॉलम बदलती जा रही है। ये वाला देखो A one N first row के अंदर है, बट अब इसकी कॉलम कौन सी हो गई, एनथ कॉलम हो गई, है ना। First second third, columns are vertical line, rows are horizontal line. बस सिंपल सा बात याद रखो कि रोज भैया हॉरिजॉन्टल होती है, कॉलम अपना आप समझ में आ जाएगा। तो ये एनथ कॉलम का एलिमेंट हो गया, first row and nth column का एलिमेंट, राइट। वैसे इसको देखोगे, अब ये सेकंड रो में आ गया तो पहले टू लगा दिया इसके आगे, एंड फर्स्ट कॉलम। एलिमेंट का एड्रेस समझ पाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि अगर आपको पूछे कि भैया ए थ्री टू वाला एलिमेंट कौन सा है, तो आप पहचान पाओगे भैया ए थ्री टू है कौन सा। ओके, तो this is second row first column, second row में है, पहली कॉलम में है ये वाला element, second row second column. Third वाला ए टू थ्री हो जाएगा, second row third column, and ये हो जाएगा A two N, second row nth column. ठीक है, फिर ये देखो ए थ्री वन, फिर A four one and so on, ये ए एन एन हो गया, A N N, nth row में है और एनथ कॉलम में है। ठीक है, अगर आप डायगोनल वाले एलिमेंट्स को देखोगे, जितने भी ये डायगोनल्स वाले एलिमेंट को ऑब्जर्व करो जरा, ये कैसे आ रहे हैं, A one one, A two two, A three three and so on. Okay, simple सी बातें हैं। ओके बच्चा लोग, चलिए आगे बात करते हैं। तो order of determinant, order is number of rows और नंबर ऑफ कॉलम, है ना, कि अगर ऑर्डर वन का determinant है मतलब उसके अंदर एक ही रो होगी, एक ही कॉलम होगी, मतलब एक ही एलिमेंट होने वाला है। एक ही रो एक ही कॉलम मतलब एक ही एलिमेंट। अगर कोई determinant ऑर्डर टू का है तो उसके अंदर दो रोज होने वाली है और दो कॉलम होने वाली है। ऑर्डर थ्री के determinant में तीन रोज होगी, तीन कॉलम्स होगी।
एड्रेस देख लो सबका। इसके अंदर देखो ए वन वन एक ही एलिमेंट है, एक ही रो है, एक ही कॉलम है, ए वन वन बोल दिया। इसको देखो ए वन वन ये वाला हो गया एलिमेंट ए वन टू, ये हो जाएगा ए टू वन क्योंकि सेकंड रो में आ गया ये ए टू टू। इसके अंदर देख सकते हो एलिमेंट्स का address A one one, A one two, A one three, है ना, फर्स्ट रो के है तीनों। फिर ये देखो A two one, A two two, A two three, these are second row element, A three one, A three two, A three three, third row के एलिमेंट। ओके, तो हमारे सिलेबस में बस ऑर्डर थ्री determinant तक की ही बात करेंगे, ऑर्डर फोर के determinant की बात नहीं करेंगे हमारे सिलेबस में ना। हमारे सिलेबस में सिर्फ ऑर्डर थ्री determinant तक की ही कहानी है। अब इनकी वैल्यूज कैलकुलेट करने की बारी आ गई है कि अगर ऑर्डर वन का determinant है तो उसकी वैल्यूज के बारे में कैसे कमेंट करेंगे। तो determinant ऑफ ए, इसके अंदर कुछ एलिमेंट रख रखा है, है ना, तो इसका determinant यही एलिमेंट है। सिंपल है बहुत ज्यादा, ठीक है, कि अगर मैं determinant ऑफ थ्री पूछ लूं कि बताओ determinant ऑफ थ्री क्या है, तो इसके अंदर बेसिकली एक ही एलिमेंट है, यही इसका determinant होगा। अगर मैं पूछ लूं determinant ऑफ माइनस थ्री, तो माइनस थ्री ही इसका determinant होगा। अगर एक ही एलिमेंट है तो भैया वही राजा है, वही प्रजा है, वही सब कुछ है, वही उस determinant की वैल्यू है, ठीक है, एक ही बंदा रह रहा है उस घर में, है ना, तो determinant की वैल्यू वही है यहाँ पे। तो determinant of minus three is minus three only. Modulus से कंफ्यूज मत कर लेना इस साइन को, ऐसा मत कर देना कि मॉड्यूलस समझ के आप इसको माइनस थ्री को प्लस थ्री बना दो, वो फिर गड़बड़ हो जाएगी मामला, ठीक है। तो मॉड्यूलस से कंफ्यूज नहीं करने का है। तो अगर एक ही एलिमेंट है वो determinant के अंदर, तो वही एलिमेंट उस determinant की वैल्यू कहलाएगा, as simple as that. Okay, अगर ऑर्डर टू का determinant है जो कि इस प्रकार से दिखता है कि A one one A one two first row second column, A two one second row first column, A two two second row second column. इस determinant की वैल्यू निकालने के लिए हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड का सहारा लेंगे, ठीक है। A one one A two two से मल्टीप्लाई होगा तो A one one into A two two minus A two one A one two से मल्टीप्लाई हो गया। देखो A one one into A two two minus A two one into A two two. तो इस तरीके से हम सेकेंड ऑर्डर के determinant की वैल्यू निकालते हैं। सिंपल क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है ना, this minus this, this minus this, as simple as that. Okay, तो फॉर एन एग्जाम्पल अगर ऐसा determinant दे रखा है determinant of four three five one, तो सिंपल है। देखो फोर इंटू वन फोर हो जाएगा, minus five into three minus fifteen हो गया, मतलब four minus fifteen minus eleven आ गया। वहीं पे ही एग्जाम्पल टू, यहाँ पे बच्चे जनरली गलती कर देते हैं, यहाँ पे कोई एलिमेंट नेगेटिव रख दूं, जैसे four three minus five one, ये मैंने ये मैंने दिया है, तो यहाँ पे बच्चे कई बार नेगेटिव नेगेटिव को पॉजिटिव करना भूल जाते हैं, तो ध्यान रखना कि four into one four minus minus five into three, देखो माइनस फाइव और थ्री का प्रोडक्ट कितना हो जाएगा माइनस फिफ्टीन, तो फोर में से आप माइनस फिफ्टीन माइनस कर रहे हो, ध्यान रखना बस, ऐसी सिली मिस्टेक नहीं होनी चाहिए ना, बस इसीलिए बता रहा हूँ कि अगर कोई कर रहा हो आप में से, नहीं कर रहे हो बहुत अच्छी बात है, कोई नहीं कोई कर रहा है तो ध्यान रखना भैया कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन अपन लगा रहे हैं, तो नेगेटिव नेगेटिव क्या हो जाएगा पॉजिटिव, तो फोर प्लस फिफ्टीन कितना हो गया नाइनटीन हो गया।
ठीक है, एक और determinant ले लेते हैं, minus three minus two minus five one, suppose इस determinant की वैल्यू पूछी तो minus three into one, minus three into one minus three बन जाएगा, minus minus five into minus two, minus five into minus two कितना हो गया, प्लस टेन हो गया, है ना। तो माइनस अपन कितना कर रहे हैं, प्लस टेन माइनस कर रहे हैं। ओके, माइनस थ्री माइनस इन दोनों का प्रोडक्ट कितना आ रहा है, प्लस टेन, तो माइनस थ्री माइनस टेन मतलब माइनस थर्टीन, ये अपने पास इस determinant की वैल्यू आ चुकी है। तो बस वैल्यू का सबसे पहले ध्यान रखें कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से हमें वैल्यू निकालनी है और बहुत सिंपल है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, बस इसमें साइन का आप लोग ध्यान रखना, गलती मत करना। यहाँ पे बेसिक सा क्वेश्चन है, ठीक है, ये भी बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है। थ्री माइनस एट हो जाएगा माइनस फाइव, ओके क्या सवाल था, ओके ये भी बहुत ही वैसे ही उतना ही बेसिक सा सवाल है। दिस इंटू दिस, तो x plus y into x plus y मतलब ये x प्लस वाई का होल स्क्वायर बन जाएगा, minus two x into two y मतलब ये फोर एक्स वाई बन गया। ठीक है बच्चा लोग, आपको अगर लग रहा है कि सर ये क्या सवाल है, क्योंकि मेरे ख्याल से कुछ बच्चों के लिए तो बहुत ईजी है सवाल, बट जो बच्चे फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं इस चैप्टर को उनके लिए भी अपन थोड़ा ध्यान रख रहे हैं ना, कि जो बच्चे फर्स्ट टाइम इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं, आज तक कभी determinant नहीं पढ़ा हो, तो उनको भी पता होना चाहिए। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड लगा दिया, x square plus y square minus two x y मतलब ये x minus y whole square आ गया। ठीक है, सिंपल है यार। ये वाला देख लो, ये भी वैसे सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पे आइडेंटिटी का यूज आता है, बहुत बच्चे भूल जाते हैं कई बार आइडेंटिटी, तो वही आइडेंटिटी आपको याद आ जाएगा कि cross multiply this into this, तो a square plus a plus one, a square plus a plus one, यहाँ पे पहले ए माइनस वन से मल्टीप्लाई हो रहा है, माइनस, अब इन दोनों का प्रोडक्ट देखो, इस डायगोनल के elements minus the product of इस इस डायगोनल के एलिमेंट्स, ठीक है, तो ये बन रहा है a square minus a plus one into a plus one, ऐसा बनेगा ना, ठीक है, सही है। अब इसका प्रोडक्ट क्या होता है, याद करो ये कि आइडेंटिटी है, इसका प्रोडक्ट होता है ए क्यूब माइनस वन माइनस, ये भी एक आइडेंटिटी है और इसका प्रोडक्ट हो जाएगा ए क्यूब प्लस वन। ठीक है, याद करो एक बार बचपन की बातें कि ए क्यूब प्लस वन के दो फैक्टर होते हैं, ए क्यूब प्लस वन का एक फैक्टर तो ए प्लस वन, दूसरा factor a square minus a plus one, तो इसी के ये दो फैक्टर्स है, इनका प्रोडक्ट इसके इक्वल आ जाएगा। वैसे ही ए क्यूब माइनस वन के दो फैक्टर होते हैं, एक तो होता है ए माइनस वन और दूसरा होता है a square plus a plus one. कहां से आए? X cube plus y cube से ध्यान रखो, x cube plus y cube, x cube minus y cube, ये याद है फॉर्मुलेज आपको, identities. X cube plus y cube होता है x plus y into x square minus x y plus y square, that is x cube plus y cube, and x cube minus y cube is x minus y into x square plus x y plus y square. Okay, simple, पता है? हाँ पता ही होगा। ओके, तो दिस माइनस दिस किया तो ए क्यूब से ए क्यूब कैंसिल आउट हो गया, माइनस वन माइनस वन मिलके यहाँ पे माइनस टू बना लेगा, तो minus two is our answer for this question, option D सही जवाब है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो ये स्टार्टिंग में इजी इजी क्वेश्चन है तो फटाफट ही लेके चलूंगा मैं इससे। के इंटू के के स्क्वायर हो जाएगा, देखो के इंटू के के square minus minus the product of minus three है ना, देखो इनका प्रोडक्ट क्या आ रहा है, माइनस थ्री आ रहा है, तो के square minus minus three is equal to seven, तो के स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये प्लस थ्री बन रहा है, उस साइड गया सेवन माइनस थ्री फोर, तो के की वैल्यू यहाँ पे plus minus two. Okay, very simple, ठीक है, इजी है, बहुत बढ़िया। ओके नाउ अब अपन आए हैं काम की बात पे, which is the expansion of determinant of order three. Order three के determinant को किस तरीके से एक्सपेंड करना है। सबसे पहले तो एक सबसे बेसिक तरीका मैं आपको सिखाने वाला हूँ, उसके बाद में मैं इसको और बहुत तरीके सिखाऊंगा। देखो determinant को एक्सपेंड करना ना किसी भी रो या कॉलम के अबाउट एक्सपेंड कर सकता है। मैं चाहूँ तो इस determinant को first row, second row, third row या फिर first column, second column, third column किसी के अबाउट भी एक्सपेंड कर सकता हूँ। बट सबसे पहले मैं बस ये मान के चल रहा हूं कि आप लोग इस चैप्टर को पहली बार पढ़ रहे हैं, आपने कभी नहीं पढ़ा है ये चैप्टर, तो उस हिसाब से मैं उस सीक्वेंस में एक बार लेके जा रहा हूं। ओके, तो पहले तो अपन प्रैक्टिस करने वाले हैं कि फर्स्ट रो के अबाउट कैसे एक्सपेंड करना है। तो this is how we expand the determinant about first row. देखो फर्स्ट रो के एलिमेंट्स लिख लो, A one one, A one two, A one three. A one one लिख लिया, ए वन टू लिख लिया, ए वन थ्री लिख लिया। बस ये जो ए वन टू है इसको नेगेटिव साइन के साथ लिख लेना, ठीक है। ए वन टू को कैसे लिख लेंगे, नेगेटिव साइन के साथ। तो फर्स्ट रो के तीनों एलिमेंट्स लिख लिया, A one one negative of A one two plus A one three. Okay, ये जो मिडल वाला एलिमेंट है इसको बस नेगेटिव साइन के साथ लिख लेना है। तो तीनों एलिमेंट्स को लिख लिया। अब ए वन वन किससे मल्टीप्लाई होगा, ए वन वन जब अपन रो एंड कॉलम को डिलीट कर देंगे, A one one first row and first column में है, तो फर्स्ट रो को डिलीट किया, फर्स्ट कॉलम को डिलीट किया, एक ये छोटू determinant बन रहा है, इस छोटू determinant से मल्टीप्लाई हो रहा है। देखो यही है वो छोटू determinant, A two two, A two three, A three two, A three three. तो first element A one one को इसके छोटू determinant से अपन ने मल्टीप्लाई कर दिया है ना, ए वन वन को इसके छोटू determinant से अपन ने मल्टीप्लाई कर दिया। ओके, क्लियर है इतनी बात है। अब देखो negative of A one two को भी इसके छोटू determinant से मल्टीप्लाई करेंगे कि भैया ये जो है वो सेकंड कॉलम में है, मार दिया डिलीट, फर्स्ट रो में है डिलीट कर दिया, क्या क्या बच गया, ये देखो ये चार एलिमेंट्स बचे हैं ना, इन्हीं चार एलिमेंट्स को इधर से उठाया इधर पुट कर दिया, देख सकते हो। हाँ जी, A two one, A two three, A two one, A two three, A three one, A three three, ये देखो यही चार एलिमेंट्स यहाँ पे बसे हुए हैं। तो जिस रो एंड कॉलम में है उसको डिलीट किया, ये बाकी के चार एलिमेंट्स ये रहे, तो इसका छोटू determinant ये आ गया ए वन टू का।
अब ये जो ए वन थ्री है, ए वन थ्री को भी मल्टीप्लाई किया है किससे, इसके छोटू determinant से, देख सकते हो यही वो determinant है, A two one, A two two, A three one, A three two. Okay, तो ये हमने determinant एक्सपेंड कर दिया, ये determinant की वैल्यू निकाल ली। टू क्रॉस टू determinant की वैल्यू निकाल सकते हो, इसकी भी आप निकाल सकते हो, इसकी भी वैल्यू आप इजीली निकाल सकते हो, फाइंड आउट कर सकते हो, राइट। तो इस तरीके से अपन थ्री क्रॉस थ्री determinant की वैल्यू निकालते हैं कि हमने फर्स्ट रो के एलिमेंट्स रखे, सबसे पहले ए वन वन, फिर जो मिडल वाला एलिमेंट है इसको नेगेटिव साइन के साथ रख दिया, A one one, A one two, A one three, ठीक है, तीनों एलिमेंट्स को हमने रख दिया। उसके बाद में ए वन वन को हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं इसके छोटू determinant से, ओके, ए वन टू को मल्टीप्लाई कर दिया इसके छोटू determinant से, और ए वन थ्री को भी इसके खुद के छोटू determinant से मल्टीप्लाई कर दिया। अब इसको छोटू determinant बोल रहा हूं, आगे जाके इसका नाम भी आएगा, ठीक है, जब माइनर cofacto पढ़ेंगे तब आपको पता भी चलेगा कि इस भाई इन छोटू determinant को बोलते क्या है। अब इसकी वैल्यू इजीली निकाल सकते हो, टू क्रॉस टू तो अपने को आता ही है सॉल्व करना, अपने को पता है टू क्रॉस टू determinant कैसे सॉल्व करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, यहाँ पे भी वही, यहाँ पे भी वही, ओके। तो अब कुछ सवालों में प्रैक्टिस करते हैं इसको, ठीक है। देखो इवेल्युएट द determinant है ना, ये वाला determinant हमें कैलकुलेट करना है सबसे पहले। चलिए चालू करते हैं। फर्स्ट रो के एलिमेंट्स लिख दो। फर्स्ट रो का एलिमेंट पहला क्या आ गया, थ्री। अब थ्री को किससे मल्टीप्लाई करोगे, फिर बाद में माइनस इलेवन लिखोगे, माइनस इलेवन को अपने छोटू determinant से मल्टीप्लाई करना, प्लस फिर माइनस वन लिखोगे, माइनस वन को अपने छोटू determinant से मल्टीप्लाई करना। देखो कौन कौन से एलिमेंट लिखा है। सबसे पहले यहाँ पे थ्री लिख दिया, ओके, यहाँ पे इलेवन लिख दिया, बट इस वाले एलिमेंट को नेगेटिव साइन के साथ लिखना होता है, नेगेटिव साइन के साथ लिखा है ना, negative of A one two, मैंने बताया ही था ना यार, इस वाले एलिमेंट को नेगेटिव के साथ, इस वाले एलिमेंट को positive plus of minus one, plus minus one, ठीक है, A one one minus A one two plus A one three, है ना, ए वन थ्री खुद ही माइनस वन है, समझ में आ रही है ना बातें। ए वन थ्री बोलते हैं इसे, ये होता है ए वन वन, ये होता है ए वन टू, ये क्या होता है ए वन थ्री, है ना। ये फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट, ये फर्स्ट रो सेकंड कॉलम का एलिमेंट, इसी को ही अपन बोलेंगे फर्स्ट रो थर्ड कॉलम का एलिमेंट, ओके क्लियर। अब थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, जिस रो में थ्री है, जिस कॉलम में थ्री है उसको डिलीट मारो, तो पीछे जो determinant बचा वो है टू जीरो थ्री जीरो, इसका determinant थ्री को अपन ने इससे मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, क्लियर। अब देखो इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, जिस रो एंड कॉलम में है वो डिलीट कर दिया, तो पीछे जो बचा कौन सा elements, five zero ten zero, five zero ten zero, इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ओके। अब देखो माइनस वन जिस रो एंड कॉलम में है उसको डिलीट मारा और इसके पीछे क्या बचा, फाइव टू टेन थ्री है ना, फाइव टू टेन थ्री, इससे मल्टीप्लाई कर दिया, बस आ गई determinant की वैल्यू। तो थ्री मल्टीप्लाइड बाई इस determinant की वैल्यू तो जीरो आ रही है, जीरो इंटू जीरो जीरो मिल गया, माइनस इलेवन मल्टीप्लाइड बाई ये भी जीरो इंटू जीरो जीरो बन जाएगा, और plus minus one multiplied by five three ज़ा फिफ्टीन।
माइनस ट्वेंटी। तो ये देख सकते हो ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, fifteen minus twenty minus five, minus five into minus one, that will be equal to plus five. ये हमारा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। सिंपल है। तो आई होप आपको determinant एक्सपेंड करना आ गया हो। तो कुछ कुछ determinant खुद से एक्सपेंड करो, मजा आएगा। देखो मजा बहुत आता है determinant एक्सपेंड करने में, जब नया नया सीखते हैं ना। मैंने जब पहली बार सीखा था determinant एक्सपेंड करना, मैंने तो दस पंद्रह ऐसे ही कर दिए थे एक्सपेंड। चलते फिरते कहीं भी determinant दिखता था मैं एक्सपेंड कर देता था उसे, ठीक है। चलो ये वाला सवाल करते हैं। If determinant of this is equal to minus one forty five then find the value of x. X की वैल्यू बताओ अगर इसके determinant की वैल्यू कितनी है, माइनस वन फोर्टी फाइव। तो अपन फर्स्ट रो के अबाउट एक्सपेंड कर देते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे टू लिखूंगा, टू मल्टीप्लाइड बाई इस छोटू determinant, minus four multiplied by इस छोटू determinant, plus x multiplied by its Chhotu determinant, ठीक है, इज इक्वल टू कितना है, माइनस वन फोर्टी फाइव। ये है इक्वेशन। ओके, तो टू किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, इसको डिलीट मारा तो इस determinant से मल्टीप्लाई हो रहा है फाइव टू थ्री सेवन के determinant से। ओके, फिर माइनस फोर है ना, इस वाले एलिमेंट को नेगेटिव के साथ लिखते हैं, याद है ना आपको। ओके, तो माइनस फोर मल्टीप्लाइड बाय इसका जो छोटू determinant होगा, रो एंड कॉलम को डिलीट किया तो ये क्या बन रहा है, eight two minus one, eight two minus one seven, right, सही बात है। ओके, ऐसा बन रहा है। ओके, एक्स मल्टीप्लाई होगा, इसको डिलीट किया तो eight five minus one three, eight five minus one three, इससे मल्टीप्लाई हो गया। ओके बच्चा लोग, तो ये बन रहा है टू टाइम्स फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव माइनस सिक्स है ना, ये thirty five minus six minus four times eight seven ज़ा fifty six minus of minus two मतलब प्लस टू बन जाएगा। Okay, plus x multiply by eight three ज़ा twenty four minus of minus five that will be plus five is equal to minus one forty five. This is the question. अब हो ही गया question solve. Thirty five minus twenty six twenty nine, twenty nine into two fifty eight minus four into fifty eight हो रहा है ये, plus x times twenty nine is equal to minus one forty five. अब इस इक्वेशन से हम लोग इजीली x की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आगे तो आप कंप्लीट कर ही लोगे इस सवाल को, x की वैल्यू निकालनी थी वो निकाल देना। बस यहाँ से मेरे को यही समझाना था कि देखो एक्सपेंड करना ना, एक तो ये तरीका हो गया। अब धीरे धीरे जैसे जैसे हम इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे ना, ये वाला स्टेप खा जाएंगे हम लोग, डायरेक्ट इस स्टेप पे पहुंचा करेंगे, ठीक है। डायरेक्ट स्टेप पे पहुंचने का तरीका सुनो, तरीका वही है, बस मेंटल कैलकुलेशन हो रही है कि इस टू को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, टू को किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, five into seven thirty five minus three into two six, thirty five minus six है। ओके, टू को इसके छोटू determinant से मल्टीप्लाई कर दिया। फिर देखो माइनस फोर, इस वाले एलिमेंट को नेगेटिव साइन के साथ लिखा माइनस फोर, और इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं एट सेवन ज़ा Fifty six minus of minus two, तो मतलब ये प्लस टू बन गया। ओके, फिर x को मल्टीप्लाई कर रहे हैं इस वाले एलिमेंट को, एट थ्री ज़ा twenty four minus of minus five है ना, ट्वेंटी फोर प्लस फाइव, इससे मल्टीप्लाई कर दिया। ओके, तो x की वैल्यू यहाँ से इजीली आ जाएगी। खत्म बात, simple. Okay, now prove that determinant of this, ये अच्छा क्वेश्चन तो नहीं बोलेंगे बट इसको ये बोलेंगे कि हाँ ध्यान रखना इस सवाल को, क्योंकि ये determinant बड़ा ही फेमिलियर सा determinant है, कई जगह पे आ जाएगा कि इस determinant की value one plus A square plus B square plus C square होती है। तो अब अपन डायरेक्टली एक्सपेंड करते हैं। देखो वन को मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, इस एलिमेंट को मल्टीप्लाई करेंगे, इसका छोटू determinant जो कि आ रहा है one plus C square, right, one plus C square, खत्म बात। देखो one into minus of minus C square मतलब प्लस सी स्क्वायर हो जाएगा। अब फिर इस एलिमेंट को नेगेटिव के साथ रखेंगे, ए को नेगेटिव के साथ लिखा, और ये मल्टीप्लाई होगा माइनस ए प्लस, है ना, माइनस ए, और ये minus of minus B C हो जाएगा प्लस बी सी, ठीक है, minus A minus of minus B C plus B C हो गया, plus B times, plus B times, है ना, बी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसके छोटू determinant से, जो कि आ रहा है minus A into minus C मतलब plus A C, plus A C minus of minus B मतलब ये प्लस बी। ओके, ये इस determinant का एक्सपेंशन आ गया है। अब चेक कर लेते हैं क्या आ रही है इसकी value, one plus C square minus A into minus A मतलब plus A square minus A B C plus A B C यहाँ पे बन रहा है प्लस बी स्क्वायर, तो minus A B C plus A B C cancel out हो गया और अपने पास बचा वही जो राइट हैंड साइड में लिखा है one plus A square plus B square plus C square. Okay, that's our answer for the question. Simple है, इजी पीजी, बहुत आसान, राइट। चलिए ये वाला क्वेश्चन करते हैं कि इवेल्युएट डेल्टा। फर्स्ट पार्ट तो बहुत इजी है कि बस इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है, और इसके सेकंड पार्ट में पूछा गया है कि प्रूव that delta मतलब इस determinant की जो वैल्यू है that is greater than और equal to two, less than और इक्वल टू फोर। ओके, सबसे पहले तो determinant की वैल्यू कैलकुलेट कर ली जाए। तो वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, वन मल्टीप्लाई होगा किससे, one plus sine square alpha से, तो one multiplied by one plus sine square alpha, है ना। देखो minus of minus sine square alpha that will be plus sine square alpha. यहाँ पे ये प्लस साइन अल्फा, इसको नेगेटिव साइन के साथ लिखेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे इसको अपने छोटू determinant से। इसका छोटू determinant क्या है, देखो one into minus sine alpha which is minus sine alpha, है ना, माइनस ऑफ, देखो माइनस, इसमें से माइनस क्या कर रहे हैं, इसमें से माइनस कर रहे हैं इनका प्रोडक्ट, और इनका प्रोडक्ट कितना आ रहा है, माइनस साइन अल्फा आ रहा है। तो माइनस साइन अल्फा से माइनस ही अपन माइनस साइन अल्फा कर रहे हैं, तो दिख ही रहा है आपको क्या होने वाला है, ठीक है। Plus one multiplied by plus one multiplied by minus sine alpha into minus sine alpha, that will be plus sine square alpha, और minus of minus one that will be plus one. तो ये बन गया plus sine square alpha plus one, okay, plus sine square alpha plus one. तो ये बन रहा है one plus sine square alpha, ये भी one plus sine square alpha, तो ये बन जाएगा two times one plus sine square alpha. ये वाला पार्ट तो समझ में आ ही रहा है कि ये कैंसिल आउट होके ये जीरो दे देगा, तो एंटायरली ये टर्म जीरो हो चुकी है। ओके, तो इस determinant को एक्सपेंड कर लिया, इस determinant की वैल्यू आ गई delta is equal to two times one plus sine square alpha. Okay, तो that is the value for this determinant. Are we clear so far? Expand किया है सिंपली, देखो आप खुद से एक्सपेंड करने की कोशिश करना अगर आप पहली बार सीख रहे हो तो। जिनको ऑलरेडी एक्सपेंड करना आता है उनको ये सब चीज़ें बहुत ईजी लग रही होगी, है ना। तो डेल्टा की वैल्यू ये आ गई two times one plus sine square alpha, delta is equal to two times one plus sine square alpha. अब सेकेंड पार्ट बोल रहा है कि प्रूव करो डेल्टा की वैल्यू टू से फोर के बीच में है। तो हमें पता है साइन स्क्वायर अल्फा जीरो से वन के बीच में होता है, है ना, साइन अल्फा माइनस वन से वन के बीच में होता है, तो साइन स्क्वायर अल्फा तो जीरो से वन होता है। तो sine square alpha is greater than or equal to zero, less than or equal to one, and one plus sine square alpha will be less than or equal to two, greater than or equal to one. Basically यहाँ पे वन ऐड कर दिया है मैंने, ठीक है, इस इनइक्वालिटी से यहाँ पे आने के लिए हमने वन ऐड कर दिया है ताकि one plus sine square alpha बन जाए। वन में वन ऐड करोगे तो टू बन जाएगा, जीरो में वन ऐड करोगे तो वन बन जाएगा। ओके, तो ये one plus sine square alpha, इसको फिर टू से मल्टीप्लाई करना है तो two times one plus sine square alpha. अब समझ में आ रहा है ना क्या किया मैंने, टू से मल्टीप्लाई किया है, है ना, मल्टीप्लाई बाई टू, तो टू इंटू टू फोर हो जाएगा और यहाँ पे वन इंटू टू टू बन जाएगा। तो two times one plus sine square alpha is between two to four, बस hence proved, hence proved H P. Are we clear? Simple. Now अब अपन बात करते हैं Minors क्या होते हैं, cofactor क्या होता है। सबसे पहले माइनर क्या होता है। माइनर जो मैं बोल रहा था ना, छोटू determinant, वही माइनर है, वही छोटू determinant ही माइनर है। देखो minor of A I J है ना, हर एलिमेंट का खुद का छोटू determinant होता है, हर एलिमेंट का माइनर होता है, ठीक है, हर एलिमेंट का खुद का छोटू determinant होता है। जैसे मैंने ये एलिमेंट लिया, मैंने बोला कि भैया इस एलिमेंट के जिस रो में है वो रो डिलीट कर दो, जिस कॉलम में है वो कॉलम डिलीट कर दो, चार एलिमेंट्स बच जाएंगे, वही इसका छोटू determinant है, वही इसका माइनर है, ठीक है। उसको अपन ए टू थ्री का माइनर बोलेंगे, है ना। ए टू थ्री का माइनर क्या हो जाएगा?
ये वाला एलिमेंट है ए टू थ्री। एक बार फिर से याद कर लो बच्चा लोग, यहाँ पे फिर से रिकैप करने की जरूरत है कि एलिमेंट्स का एड्रेस समझ में आता है ना आपको, नहीं आता तो फिर से ध्यान से देखें कि ये first row first column, first row second column, first row third column, ये second row first column, second row second column, second row third column, third row first column, है ना, थर्ड रो तीसरी है, कॉलम पहली है, फिर ये थर्ड रो सेकंड कॉलम, ये थर्ड रो थर्ड कॉलम, ठीक है। एड्रेस समझ में आ गया, क्लियर। अब अगर हमें ए टू थ्री का माइनर चाहिए तो जिस रो में है उस रो को गायब कर दो, जिस कॉलम में उस कॉलम को गायब कर दो, ये चार एलिमेंट्स बचेंगे, तो ये ए टू थ्री का माइनर हो गया। ओके, तो अगर मैं बोलता हूं कि एम टू थ्री क्या होगा, एम टू थ्री की वैल्यू पूछ ली, तो इस एलिमेंट को रो और कॉलम डिलीट किया, ये जो चार एलिमेंट्स बचे हैं इसका determinant लिख लो, A one one A one two, determinant of A one one A one two, और यहाँ पे A three one A three two, A three one A three two, ठीक है। तो वही एम टू थ्री हो गया, है ना। इस determinant की वैल्यू कैलकुलेट कर लोगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से, A one one into A three two minus A three one into A one two, A three one into A one two. तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से इस determinant की वैल्यू कैलकुलेट कर ली, तो ये इसका माइनर हो गया, ये एम टू थ्री हो गया। तो वैसे किसी भी एलिमेंट का माइनर आपसे पूछा जा सकता है, आप इमेजिन कर पाओगे ना, जैसे अगर अपने को ए टू टू का माइनर चाहिए जिसको अपन एम टू टू लिखेंगे, है ना, एम टू टू क्या होने वाला है कि जिस रो में है उसको डिलीट किया, जिस कॉलम में है उसको डिलीट किया, यहाँ पे बाकी चार एलिमेंट्स बचे हैं जो कि है A one one, A one three, A one one, A one three, A three one, A three three, A three one, A three three, ठीक है, वो एम टू टू हो गया। क्लियर है बात है। अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ इसका माइनर बताओ ए वन टू का, तो उसको अपन एम वन टू बोलेंगे, इसका माइनर हो जाएगा जिस रो में है उसको डिलीट किया, जिस कॉलम में है उसको डिलीट कर दिया, तो बाकी बचे चार एलिमेंट्स जो कि है A two one, A two three, A three one, A three three. So that is M one two. The minor of A one two is M one two, the minor of A two three is M two three, बस एज सिंपल एज दैट। तो अगर किसी भी एलिमेंट का माइनर निकालना है तो जिस रो में है उसको उड़ा दो, जिस कॉलम में है उसको उड़ा दो, उसके बाद में जो बाकी बचे चार एलिमेंट्स उसके determinant को ही उसका माइनर कहा जाता है। Are we clear? Simple. चलिए अब cofacto के बारे में, अच्छा माइनर के बारे में अपन ने बात कर ही ली है, है ना, कि the determinant obtained by deleting the ith row and jth column of a determinant A is called the minor of the element of A I J. तो अगर आपसे एम वन वन पूछे आप निकाल सकते हो, एम वन टू पूछे आप निकाल सकते हो, एम थ्री थ्री पूछे निकाल सकते हो, ठीक है। Determinant आपके सामने रख दिया है मैंने, determinant वही A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. तो अगर पूछा गया जैसे एम वन वन तो ए वन वन का माइनर हो जाएगा, है ना। ये जिस रो एंड कॉलम में है वो डिलीट कर दो। A one one first row में है डिलीट किया, फर्स्ट कॉलम में है डिलीट कर दिया, बाकी जो बचा determinant है, determinant of A two two, A two three, A three two, A three three, that is M one one, जिसकी वैल्यू अपन लोग क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड से इजीली निकाल लेंगे। ओके, तो minor is not a big deal for you and same is cofactor. Cofactor भी कोई बड़ी बात नहीं है, माइनर और cofacto में सिर्फ साइन का फर्क आएगा अगर आएगा तो, है ना। बाकी देखो cofacto क्या होता है, cofactor of A I J, है ना, ये थोड़ा टाइपो मिस्टेक हो गया, ए आई जे। अगर कोई एलिमेंट है ए आई जे, उसका cofacto को अपन सी आई जे से, cofacto सी से चालू होता है, सी से इसका नाम है, ठीक है, C I J. C I J is equal to minus one raise to the power I plus J into its corresponding minor. अगर आपने किसी एलिमेंट का माइनर निकाल लिया है तो cofacto निकालना is not a big deal. जैसे अगर मैं पूछूं कि बताओ सी वन वन क्या होगा, सी वन वन मतलब cofactor of A one one, है ना। तो cofactor of A one one is equal to minus one की power one plus one into M one one. ये देखो माइनस वन की power I plus J into that minor. तो एम वन वन अपने को निकालना आता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब ये भी हमने सीखा है कि माइनर कैसे निकालते हैं, बहुत इजीली निकाल लेते हैं। अब उसको किससे मल्टीप्लाई किया है, माइनस वन की power I plus J, I भी वन है जे भी वन है यहाँ पे, तो माइनस वन की पावर वन प्लस वन मतलब माइनस वन का स्क्वायर पॉजिटिव हो गया, प्लस वन दे देगा ये। तो सी वन वन और एम वन वन की वैल्यू क्या हो गई, सेम हो गई, है ना। C one one and M one one की वैल्यू सेम हो गई। इनफैक्ट यहाँ पे अपन ये बात आगे लिख सकते हैं कि अगर, अगर I plus J is an even number, है ना, ए आई जे में अगर I plus J is an even number तो, तो C I J and M I J equal होंगे आपस में। अगर I plus J even number है तो, तो C I J M I J equal होंगे। अगर I plus J odd number हो गए तो cofactor is negative of minor, है ना। If I plus J is an odd number, अगर I plus J odd number हो गया, क्योंकि देखो माइनस वन की पावर ऑड माइनस रह जाएगा, तो अगर I plus J odd number है तो cofactor is negative of minor, ठीक है। ये चीज ध्यान रखेंगे कि अगर I plus J even number है then cofactor and minor are equal to each other. If I plus j is an odd number then cofactor is negative of minor, है ना बच्चा लोग। तो C one one M one one आपस में इक्वल होंगे, बट वही बात करूं मैं C one two, C one two negative होगा एम वन टू का, क्योंकि यहां पे देखो I plus J one plus two कैसा है, ऑड नंबर है, तो C one two is negative of M one two. वही अगर बात करें C one three, C one three is equal to M one three, क्योंकि यहां पे अब I plus J is an even number, One plus three even number हो जाएगा, तो C one three M one three आपस में इक्वल हो गए। ओके, वैसे ही अगर बात करें कि C two one is negative of M two one, C two one is negative of M two one because two plus one is clearly an odd number. C two two is equal to M two two, C two three is negative of M two three. तो ये बातें अपने को ध्यान रखनी है कि कहां पे कोफैक्टर नेगेटिव आ रहा है माइनर का, कहां पे कोफैक्टर इक्वल टू माइनर आ रहा है। ठीक है, तो जहां पे भी I plus J even number है cofactor minor equal, otherwise cofactor is negative of minor, है ना। क्लियर है। जैसे इसका माइनर अपन ने लिख लिया है सी वन वन, अगर अपने को लिखना है तो C one one is equal to M one one, C one one is equal to M one one, C one two is negative of M one two, C three three is equal to M three three. ठीक है, C three three M three three की वैल्यू इक्वल होगी, सेम होने वाली है क्योंकि यहाँ पे I plus J is an even number. Okay, तो इस स्लाइड में कुछ भी ऐसा नया नहीं है। For easy calculation in a determinant of order two and three, the signs used to find the cofactor. अगर अपने को कोफैक्टर का साइन पता लगाना है, मतलब कोफैक्टर माइनर के इक्वल है या कोफैक्टर नेगेटिव ऑफ माइनर है, तो अपन डायरेक्टली ऐसे ध्यान में रख सकते हैं टू क्रॉस टू में तो पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, ये ध्यान रखना। मतलब देखो टू क्रॉस टू कैसा हो गया, टू क्रॉस टू के अंदर एलिमेंट होते हैं A one one, A one two, A two one, A two two, ये चार एलिमेंट होते हैं, है ना। तो इसके लिए अपन ऐसा बोल सकते हैं कि एम वन वन तो सी वन वन के इक्वल होगा, है ना, या फिर ऐसा बोला जाए कि C one one is equal to M one one for it, but C one two is negative of M one two, है ना। C two one is negative of M two one and C two two is equal to M two two. जहां पे I plus J odd number वहां पे cofactor is negative of minor, जहां पे I plus J is an even number वहां पे कोफैक्टर एंड माइनर आपस में कैसे इक्वल होते हैं। ओके, क्लियर है। इसीलिए देखो इधर पॉजिटिव साइन लगा दिया क्योंकि यहाँ पे जो कोफैक्टर होगा वो माइनर के इक्वल होगा। यहाँ पे देखो नेगेटिव साइन है बिकॉज इसके लिए जो कोफैक्टर होगा, इस एलिमेंट के लिए जो कोफैक्टर होगा वो नेगेटिव ऑफ माइनर होगा। वैसे ही इस एलिमेंट के लिए भी जो कोफैक्टर होने वाला है नेगेटिव होगा माइनर का, और इस एलिमेंट के लिए जिसका नाम है ए टू टू, इसके लिए cofactor and minor are equal to each other. तो ये तो टू क्रॉस टू determinant के साइन के बारे में ध्यान रखना, पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव। और अगर थ्री क्रॉस थ्री का determinant है तो उसका भी साइन के बारे में खास ख्याल रखना, उसमें तो ऑल्टरनेट पॉजिटिव नेगेटिव है। देखो positive negative positive negative positive negative positive negative positive, तो थ्री क्रॉस थ्री तो बड़ा ही सिंपल है, है ना। Remember it as alternate, alternate positive and negative signs. ऐसे आप बहुत इजीली याद रख सकते हैं। टू क्रॉस टू के अंदर ध्यान रखना ऑल्टरनेट नहीं है, पॉजिटिव नेगेटिव फिर वापस नेगेटिव फिर पॉजिटिव है। टू क्रॉस टू में ध्यान रखना, बट थ्री क्रॉस थ्री में तो alternate positive negative positive negative ये सिलसिला चल रहा है। मतलब इस एलिमेंट के लिए, फॉर दिस एलिमेंट, जिसको इस एलिमेंट का नाम ए वन वन है, इसका को फैक्टर सी वन वन होगा, वो एम वन वन के इक्वल होगा। बट अगर इस एलिमेंट के बारे में बात करूं तो इस एलिमेंट का नाम ए वन टू है, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम का एलिमेंट है, है ना, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम का एलिमेंट, ठीक है। तो इसका जो कोफैक्टर होगा उसको सी वन टू बोलेंगे, and C one two is negative of M one two for this one, okay. वैसे ये हो गया सी वन थ्री, ठीक है, इसके लिए अपन बोल सकते हैं C one three is equal to M one three, because I plus J is an even number, one plus three is an even number, तो इसलिए यहाँ पे कोफैक्टर और माइनर आपस में सेम हो चुके हैं, इक्वल हो गए। क्लियर है इतनी बात है? ओके। तो then find all possible minors and cofactor. आपके सामने एक determinant दे रखा है जिसके अंदर हमें माइनर एंड कोफैक्टर निकालना है, तो हर एक एलिमेंट का माइनर एंड कोफैक्टर मैं आपको निकाल के दिखाऊंगा। सबसे पहले तो एम वन वन के बारे में बात करते हैं। तो एम वन वन मतलब इसका माइनर, इसका माइनर क्या हो जाएगा बच्चा लोग, डिलीट किया जिस रो एंड कॉलम में है, और बाकी बच्चा जो determinant है फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन माइनस ऑफ माइनस टू, मतलब ये बन गया seventeen. Okay, M one one is seventeen, और वही सी वन वन भी होगा, समझ में आ रही बात है, क्योंकि M one one and C one one तो आपस में इक्वल होने वाला है। तो क्लियर है पहला पार्ट, पहली चीज तो ये। उसके बाद दूसरी बात, अब अगले पे चलते हैं। बस यही करना है अपने को एक एक के लिए। इसके लिए देखा जाए तो इसके लिए माइनर क्या होने वाला है इस एलिमेंट के लिए, तो जिस रो में है वो रो डिलीट कर दिया, जिस कॉलम में है वो कॉलम डिलीट कर दी, तो बचा जो determinant है that is M one two. M one two is determinant of two minus two four three, है ना, टू माइनस टू फोर थ्री इसका determinant है, जिसकी वैल्यू हो जाएगी थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस एट, है ना, थ्री टू ज़ा six plus eight which is fourteen. तो M one two is equal to fourteen. तो अगर एम वन टू फोर्टीन है तो सी वन टू कितना हो जाएगा, C one two minus fourteen होगा, है ना। Cofactor is negative of minor for this element. वैसे ही एम वन थ्री निकाल लोगे आप लोग, M one three is basically the minor of this element, A one three का माइनर। तो जिस रो एंड कॉलम में है उसको डिलीट किया तो it is determinant of two five four one. तो क्रॉस मल्टीप्लाई किया, two into one two minus five four ज़ा ट्वेंटी, टू माइनस ट्वेंटी मतलब minus eighteen, that is M one three. M one three की वैल्यू माइनस एटीन आया है तो सी वन थ्री की वैल्यू भी, है ना, सी वन थ्री की वैल्यू भी माइनस एटीन ही रहेगी बच्चा लोग, क्योंकि M one three and C one three are equal to each other. यहाँ पे लिख दो कि M one three is equal to C one three is equal to minus eighteen.
तो इसका माइनर निकाल लिया। तो बारी बारी से अपन हर एक एलिमेंट का बस माइनर निकाले जा रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे कि जो बच्चे फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं इस चैप्टर को उनको अच्छे से समझ में आ जाए कि माइनर एंड को फैक्टर कैसे लिखते हैं एंड वो बच्चे कंफर्टेबल हो जाए लिखने के लिए। ओके, तो अब आगे बात करते हैं M two one. M two one हो गया, सेकेंड रो है ना, सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम के एलिमेंट का माइनर। तो सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट ये हो गया, इसका माइनर निकालने के लिए जिस रो एंड कॉलम में है उसको डिलीट मारा, तो now the determinant of three six one three, जिसको निकालने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन माइनस सिक्स है ना, तो nine minus six which is equal to three. तो एम टू वन थ्री है तो C two one will be minus three, C two one will be equal to minus three. Okay clear. M two one C two one का रिश्ता समझ में आता है, क्योंकि I plus J is an odd number, इसलिए वो एक दूसरे के नेगेटिव हो गए। ओके बच्चा लोग, अब देखो आगे बात करते हैं। इसके बाद में एम टू टू के बारे में बात करते हैं। M two two, M two two is determinant of, है ना, इसका determinant ऑफ जिस रो एंड कॉलम में है उसको डिलीट मार दिया, ठीक है, तो बचा minus one six four three, तो M two two is equal to minus three minus twenty four, minus three minus twenty four minus twenty seven, ठीक है। वही सी टू टू भी होने वाला है, सी टू टू की भी वैल्यू सेम होती है, है ना, इसका को फैक्टर और माइनर सेम होगा because I plus J is an even number. Okay, तो को फैक्टर एंड माइनर में क्या फर्क क्या है, बस साइन का फर्क है। अगर आई प्लस जे ऑड हुआ तो cofactor is negative of minor, अगर आई प्लस जे इवन हुआ तो cofactor is equal to minor. तो इसी तरीके से आप बाकी सारे एलिमेंट्स का भी minor and cofactor calculate कर सकते हैं, है ना। बस ये आखिरी इसका और मैं कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ कि अगर अपने को एम टू थ्री की वैल्यू निकालनी है, एम टू थ्री है ना, सेकेंड रो थर्ड कॉलम, ठीक है, रो दूसरी है तीसरी वर्टिकल लाइन में, तो सेकेंड रो थर्ड कॉलम के एलिमेंट का माइनर निकालना है, जिस रो कॉलम में उसको डिलीट मार दिया, तो ये आ गया determinant of minus one three four one, ठीक है, इसका determinant है ना, minus one three four one का determinant. ओके, तो minus one into minus one minus one minus twelve, मतलब ये माइनस थर्टीन बन जाएगा। अगर M two three minus thirteen है तो C two three plus thirteen हो जाएगा। समझ में आती है बात है? अगर M two three minus thirteen है तो सी टू थ्री कितना हो जाएगा, प्लस थर्टीन हो जाएगा, क्योंकि इसके लिए cofactor and minor are negative of each other. तो इतनी बातें थी बच्चा लोग, है ना। अब बाकी तो आप निकाल ही सकते हैं, बाकी आप इजीली निकाल लेंगे जितने भी ब-, बाकी बस इसी रो के माइनर एंड को फैक्टर की वैल्यू निकालना बाकी रह गया, वो आप लोग खुद से कैलकुलेट करें। ओके, क्लियर है? ओके बच्चा लोग, तो चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अगले सवाल की तरफ।
Find the minors and cofactor of all the elements of this determinant. इसके भी जितने भी एलिमेंट्स हैं उसके माइनर निकालने हैं सबसे पहले। सबसे पहले तो अपन माइनर के बारे में बात करते हैं। जैसे ये एलिमेंट है, है ना, ए वन वन है ये एलिमेंट, इस एलिमेंट का एड्रेस ए वन वन, जिसके माइनर को अपन एम वन वन से डिनोट करेंगे। तो इसका माइनर क्या हो जाएगा, जब ये जिस रो एंड कॉलम में है उसको आपने डिलीट कर दिया तो एक ही एलिमेंट बचा। अब इस एलिमेंट का determinant क्या होगा, एक ही एलिमेंट बचा और इस एलिमेंट का determinant, determinant of minus three is minus three only. Determinant of A one one, A one one ही होता है, याद है, एक ही ऑर्डर का determinant है और जिसका determinant है वही इसकी वैल्यू होने वाली है। जैसे determinant of minus three minus three ही हो जाएगा, determinant ऑफ फोर फोर ही हो जाएगा, determinant of A one one is A one one only. तो वो बात है, ठीक है, क्लियर इतनी बात है। चलिए इसको हटाते हैं। अब एम वन वन निकल गया, इसके बाद में एम वन टू निकाल लेते हैं। Minor of this element basically, है ना, this element is A one two, इसका माइनर ही एम वन टू कहलाएगा, राइट। इसका माइनर निकालने के लिए जिस रो एंड कॉलम में है उसको डिलीट मार दिया, एक ही एलिमेंट बचा minus six, determinant of minus six which is equal to minus six only. Are we clear about this part as well? Okay, अब अगले पे चलते हैं। M two one, second row first column है ना, सेकंड रो फर्स्ट कॉलम, इस वाले एलिमेंट का माइनर निकालना है तो फिर से आपने डिलीट किया, इसका determinant कितना आ जाएगा फाइव, ठीक है, तो that is the minor. M two two के बारे में बात करें तो फिर से हमने एम टू टू देखो, A two two is this element है ना, तो जिस रो एंड कॉलम में उसको डिलीट किया तो अपन इसका determinant लेना चाहेंगे तो M two two is determinant of two which is equal to two only. Okay, तो M one one, M one two, M two one, M two two चारों अपन ने निकाल लिए हैं। ओके, अब को फैक्टर्स के बारे में भी कमेंट कर देते हैं कि जो सी वन वन है वो तो एम वन वन के ही इक्वल होगा, मतलब इसकी वैल्यू माइनस थ्री होगी जो एम वन वन की वैल्यू है। वही बात अपन करें सी वन टू के बारे में तो C one two is equal to negative of M one two है ना। सी वन टू क्या होगा, एम वन टू का नेगेटिव होने वाला है एंड एम वन टू की वैल्यू माइनस सिक्स है, माइनस सिक्स का नेगेटिव प्लस सिक्स आ जाएगा। Okay, C two one is negative of M two one है ना। नेगेटिव क्यों है एम टू वन का, because I plus J is an odd number. जब भी I plus J odd number होता है cofactor is negative of minor. Okay, तो एम टू वन की वैल्यू फाइव है तो सी टू वन की वैल्यू माइनस फाइव हो जाएगी and C two two is equal to M two two. देखो जब भी I plus J even number आ जाए सेम हो जाएगा, I plus J odd number है तो cofactor is negative of minor. Okay, तो एम टू टू की वैल्यू टू है, वही सी टू टू की वैल्यू होगी, that is also two. Are we clear? तो टू क्रॉस टू का भी अगर determinant हो तो हम हर एक एलिमेंट का minor and cofactor easily comment कर सकते हैं। इसमें देखो को फैक्टर पूछा गया C two three, two three मतलब सेकंड रो थर्ड कॉलम का एलिमेंट है ना, सेकंड रो थर्ड कॉलम ये वाला एलिमेंट हो गया।
ठीक है, इसका cofacto पूछा गया। पहले तो आप इसका माइनर निकाल लो, पहले तो इसका माइनर निकालो कि भैया एम टू थ्री जो होगा, M two three is this determinant of one two two minus four, है ना, इन चार एलिमेंट्स का determinant, that is M two three which is equal to minus four minus four which is equal to minus eight, ये एम टू थ्री हो जाएगा। And C two three will be negative of M two three because I plus J is an odd number, तो सी टू थ्री नेगेटिव होगा एम टू थ्री का। तो अगर एम टू थ्री की वैल्यू माइनस एट आई है तो negative of minus eight which is equal to plus eight, right, तो that is C two three. तो plus eight will be our answer for this question which is option A. Are we clear about this one? चलिए आगे बढ़े। नाउ देखो सी थ्री वन की वैल्यू एट दे रखी है, सी थ्री टू की वैल्यू माइनस फोर्टीन दे रखी है, then find the values of X and Y. तो सी थ्री वन क्या हो जाएगा, C three one is equal to M three one. C three one और एम थ्री वन की वैल्यू तो सेम होने वाली है क्योंकि I plus J even number है, और एम थ्री वन क्या हो जाएगा, थर्ड रो फर्स्ट कॉलम। देखो थर्ड रो ये हो गई, फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट, इसका माइनर, ठीक है, that is M three one which is determinant of three minus two minus five Y, है ना, इसका determinant है, ठीक है, which is given equal to eight. C three one की वैल्यू एट दे रखी है, तो यहां से एक इक्वेशन बन गई बच्चा लोग। इक्वेशन क्या बन जाएगी, थ्री वाई, प्रोडक्ट निकालेंगे cross multiplication, three into Y, okay, minus, देखना ध्यान से, three Y minus ten, minus five and minus two का प्रोडक्ट प्लस टेन हो जाता है, तो थ्री वाई में से ये प्रोडक्ट माइनस करोगे तो थ्री वाई माइनस टेन मिलेगा अपने को, three Y minus ten is equal to eight. तो इधर से अपने पास वाई की वैल्यू आ गई, three Y is equal to eighteen, Y is equal to six. Okay, simple. अब अगली बात करते हैं सी थ्री टू की वैल्यू, सी थ्री टू की value, okay, third row second column का एलिमेंट, तो C three two will be negative of M three two, है ना, और एम थ्री टू है कितना, सी थ्री टू क्या होने वाला है, एम थ्री टू का नेगेटिव होने वाला है। And what is M three two, third row second column, third row second column का एलिमेंट ये हो गया, ओके, और इसका माइनर है ना, एम थ्री टू, इसके माइनर की वैल्यू हम लोग रखना चाह रहे हैं यहाँ पे, जो कि हो गई x minus two four Y, okay, that is the value for M three two, right, and this is given as, ये सी थ्री टू की वैल्यू आ गई नेगेटिव ऑफ एम थ्री टू, ये एम थ्री टू मैंने लिख दिया है, okay, which is given as minus fourteen, इसकी वैल्यू माइनस फोर्टीन दे रखी है। फिर से देख ले, देखो third row second column, first second third, third row second column, first column second column, तो ये वाला एलिमेंट हो जाएगा थर्ड रो सेकंड कॉलम का एलिमेंट, ओके।
और इसका माइनर हो गया x minus two four y, x minus two four y. Okay, C three two is negative of M three two because I plus J is an odd number. I plus J जब भी ऑड नंबर होते हैं cofactor is negative of minor. Okay, तो negative of this determinant is equal to minus fourteen. तो इस इक्वेशन को फर्दर सॉल्व कर सकते हैं, x into y x y बन जाएगा minus of minus eight is equal to, ये नेगेटिव नेगेटिव दोनों साइड उड़ा दिया है तो राइट हैंड साइड में प्लस फोर्टीन बचा, तो एक्स वाई की वैल्यू यहां से आ गई, एक्स वाई की वैल्यू आ गई फोर्टीन माइनस एट, है ना, fourteen minus eight that will be equal to six, जिसमें से y की वैल्यू सिक्स हमने अभी अभी निकाली है, तो y की वैल्यू यहाँ पे सिक्स पुट करोगे तो x की वैल्यू यहाँ पे वन आ गई। Are we clear? तो इसमें वही दो चीजें थी कि सी थ्री वन दे रखा था, सी थ्री वन हमने रख लिया, थर्ड रो फर्स्ट कॉलम का element that will be equal to M three one only, क्योंकि यहाँ पे I plus J odd number, I plus J even number है, राइट। तो एम थ्री वन की value third row first column, ठीक है, थर्ड रो फर्स्ट कॉलम का ये एलिमेंट रहा है ना, इसकी वैल्यू रख दी। ओके, वैसे ही सी थ्री टू यहाँ पे देख लो, C three two is negative of M three two, M three two मैंने निकाल रखा है कि third row second column, first second third, third row second column का एलिमेंट, तो इसका माइनर क्या हो जाएगा, इसका माइनर हो जाएगा x minus two four y का determinant. ओके, इक्वेट कर दिया जो वैल्यू दे रखी थी माइनस फोर्टीन के साथ, तो x एंड y की वैल्यूज आ गई, सिंपल है। तो आई होप आप माइनर एंड कोफैक्टर के साथ बहुत कंफर्टेबल हो चुके हो, क्योंकि अब आता है अगला पड़ाव determinant का, which is expansion of determinant in terms of cofactor. ठीक है, determinant का एक्सपेंशन कैसे करेंगे in terms of cofactor? The sum of products of element of any row और column with their corresponding cofactor is the value of determinant. Determinant की वैल्यू क्या होती है? Determinant की वैल्यू होती है कि कोई भी एलिमेंट ले लिया मैंने, है ना, कोई भी रो या कॉलम पकड़ लो। सबसे पहले पहले तो ये सोचो कि किस रो या कॉलम के अबाउट determinant को एक्सपेंड करना है, किस रो या कॉलम के अबाउट determinant की हमें वैल्यू निकालनी है। तो जैसे मैंने फर्स्ट रो लिया, अभी तक अपन यही कर रहे थे ना, अभी तक अपन फर्स्ट रो के ही अबाउट एक्सपेंड कर रहे थे, तो फर्स्ट रो के एलिमेंट्स लिया, उसको खुद के ही कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड कर दोगे, है ना। देखो, sum of product of element of any row with their corresponding cofactors is the value of the determinant. जैसे कि बच्चा लोग कि हमने अभी तक ऐसा देखा था एक determinant A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, है ना। ये हो गया एक स्टैंडर्ड determinant. अब इसको एक्सपेंड करते हैं, अगर फर्स्ट रो के अबाउट करूंगा तो ए वन वन मल्टीप्लाई होगा सी वन वन के साथ, प्लस ए वन टू को मल्टीप्लाई करेंगे सी वन टू के साथ।
plus A one three C one three. That is the value for determinant कि ए वन वन को मैंने उसके खुद के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस ए वन टू को उसके खुद के कोफैक्टर के साथ, ए वन थ्री को उसके खुद के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। ओके, जिसको अपन फर्दर ऐसा भी लिख सकते हैं कि A one one into C one one, अगर माइनर के टर्म्स में लिखूं, है ना, ये तो हो गया in terms of cofactor, in terms of cofactor, ठीक है, टर्म्स ऑफ कोफैक्टर। अगर आप इसी चीज को माइनर के टर्म्स में लिखना चाहते हो तो आपको पता है कि सी वन वन और एम वन वन की वैल्यू तो सेम होती है, but C one two is negative of M one two, तो यहां पे आ जाएगा negative of A one two into M one two, because C one two is negative of M one two. Okay, and C one three and M one three की वैल्यू तो सेम ही होती है, है ना, C one three M one three की value same, C one two is negative of M one two, इसलिए यहाँ पे नेगेटिव साइन आ गया और इस तरीके से, ठीक है। फिर अपन एम वन वन की वैल्यू रख देंगे, एम वन वन क्या हो जाएगा कि इसको डिलीट किया तो ये वाला जो माइनर है that is M one one, है ना। M one one M one two are basically the Chhotu determinant. जैसे एम वन टू लिखना है तो इस रो एंड कॉलम को डिलीट करेंगे तो ये जो determinant बनेगा that is M one two, ठीक है। So this is expansion about row one, ये क्या है, Expansion about, about R one. Row one के अबाउट मैंने एक्सपेंड करके दिखाया है और अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चंस किए थे उसके अंदर अपन रो वन के अबाउट ही एक्सपेंड कर रहे थे। अब सोचो अगर रो टू के अबाउट मेरे को एक्सपेंड करना हो, इसी चीज को अगर, अ, सेकंड रो के अबाउट एक्सपेंड करना हो तो वही सेम चीज है कि सेकंड रो के एलिमेंट्स लिख लिए। क्या है सेकंड रो के elements, A two one, A two two, A two three, right, A two one, A two two, A two three, ये सेकंड रो के एलिमेंट्स हो गए A two one, A two two, A T three, A two three, right. अब उसको खुद के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, ए टू वन को सी टू वन से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस ए टू टू को सी टू टू से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस ए टू थ्री को सी टू थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके, एंड कोफैक्टर भी अपन कैसे निकालते हैं, कोफैक्टर निकालने के लिए पहले अपन माइनर निकालते हैं, है ना। तो इसको इसी चीज को अपन माइनर के टर्म्स में लिखे हैं तो ये ऐसा बनेगा, देखो C two one is negative of M two one, तो minus of A two one into M two one plus A two two into C two two minus of A two three into C two three. अच्छा, एम के टर्म्स में लिखना है ना अपने को तो यार, ठीक है, M two two minus A two three into M two three. तो ये क्या करके बताया अपन ने, एक्सपेंशन अबाउट रो टू, ठीक है, Expansion about second row, second row के अबाउट एक्सपेंशन करके दिखाया है। या तो अपन ऐसा समझेंगे, देखो प्रॉपर डेफिनेशन क्या है, प्रॉपर डेफिनेशन ये है कि value of a determinant is the sum of the, है ना, sum of the multiplication of the elements of any row और column with their own cofactor. कि A two one, A two two, A two three second row के एलिमेंट्स हैं, उसको खुद के ही cofacto के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे तो determinant की वैल्यू आ जाएगी। अब इसी चीज को माइनर के टर्म्स में अपन ऐसे लिखेंगे, क्योंकि C two one M two one है ना, सी टू वन की वैल्यू रखता हूं मैं अगर यहाँ पे, तो C two one is negative of M two one, तो इसलिए यहाँ पे नेगेटिव आ चुका है। सी टू टू की वैल्यू रखी तो वो एम टू टू के इक्वल ही आ गई है, और अगर सी टू थ्री की वैल्यू रखते हैं तो वो नेगेटिव आ जाती है एम टू थ्री की। तो ये हो गया एक्सपेंशन अबाउट रो टू, ठीक है। इसी तरीके से अपन रो थ्री के अबाउट एक्सपेंड कर सकते हैं, या फिर किसी भी column one, column two, column three किसी के अबाउट भी एक्सपेंड करना हो, बहुत इजीली अपन लोग एक्सपेंड कर देंगे। सिंपल सी बस चीज इतनी सी ध्यान में रखनी है कि एक्सपेंड करते हुए किसी भी रो और कॉलम के एलिमेंट्स को पकड़ो, खुद के ही cofacto के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड कर दो, ठीक है। फिर उसको अगर माइनर के टर्म्स में लिख रहे हो तो cofacto आपको पता है कि माइनर के टर्म्स में कैसे लिखते हैं, या तो cofacto माइनर के इक्वल ही होने वाला है या cofacto नेगेटिव ऑफ माइनर होगा। cofacto माइनर के इक्वल कब होता है? जब i plus j even number हो। और cofacto नेगेटिव ऑफ माइनर कब होता है? जब i plus j odd number हो। जैसे टू प्लस वन ऑड नंबर, तो cofactor is negative of minor. यहाँ पे टू प्लस टू एक इवन नंबर मिल रहा है, इसलिए cofacto माइनर सेम है। यहाँ पे two plus three is an odd number, इसलिए cofactor is negative of minor. क्या क्लियर? तो इस तरीके से अपन किसी भी रो या कॉलम के अबाउट है नो एक्सपेंड कर सकते हैं, किसी भी रो या कॉलम के अबाउट एक्सपेंड कर सकते हैं। ओके बच्चा लोग, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जनरली हम एक्सपेंशन जब भी अपन, अपन करेंगे ना तो माइनर के टर्म्स में ही करेंगे अपन एक्सपेंशन, ठीक है। माइनर कैलकुलेट करना ज्यादा आसान है, तो माइनर के टर्म्स में ही करेंगे, है ना। cofacto कैलकुलेट करने के लिए भी अपन पहले माइनर कैलकुलेट करते हैं। अगर अपने को किसी एलिमेंट का cofacto चाहिए तो पहले अपन माइनर कैलकुलेट करेंगे, फिर अपन देख लेंगे कि भैया cofacto माइनर के इक्वल ही है या cofacto नेगेटिव ऑफ माइनर है। ओके, क्लियर है इतनी बातें? The sum of the product of element of any row or column with their corresponding cofactor is the value of the determinant. ठीक है, किसी भी रो के अबाउट एक्सपेंड करो, ऑफ कोर्स सेम वैल्यू आने वाली है। आप किसी भी रो के अबाउट एक्सपेंड करो, मैं चाहूं तो इस कॉलम के अबाउट एक्सपेंड कर दूं, मैं चाहूं तो यहाँ पे सेकंड रो के अबाउट एक्सपेंड कर लूं। देखो सेकंड रो के अबाउट एक्सपेंड करते क्या मिलेगा, है ना, three multiplied by its cofactor. Okay, three को इसके cofacto से मल्टीप्लाई किया जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई बाय, अब ये एलिमेंट कौन कौन से है देखो, ये A two one, A two two, A two three है ना, second row first column, second row second column, second row third column के एलिमेंट है। तो देखो three multiplied by C two one plus Zero multiplied by C two two plus one multiplied by C two three, okay, मतलब वन को उसके खुद के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई किया। अब देखो सी टू वन क्या होता है, C two one is negative of M two one, तो minus three times M two one लिख देंगे, जीरो इंटू ये तो जीरो ही बन जाएगा, plus one time C two three, C two three is negative of M two three है ना, सी टू थ्री क्या हो जाएगा, नेगेटिव ऑफ एम टू थ्री, तो यहाँ पे माइनस एम टू थ्री लिख देंगे। अब एम टू वन लिखना है, एम टू वन बड़ा आसान है, ठीक है, मतलब इसका माइनर, इसका माइनर कैलकुलेट करना बड़ा ईजी है कि माइनस थ्री टाइम्स इसका माइनर हो गया determinant of two minus one two one, ठीक है, determinant of two minus one two one, that is M two one, minus M two three, M two three क्या हो जाएगा, सेकेंड रो थर्ड कॉलम के एलिमेंट का minor, which is determinant of one two four two, one two four two, इसका determinant, ठीक है। तो चलिए फाइनल वैल्यू कैलकुलेट कर देते हैं कि माइनस थ्री टाइम्स ये बन रहा है two minus of minus two, है ना, two minus of minus two that is two plus two four बन जाएगा, माइनस ये बन रहा है टू माइनस एट, ठीक है, टू माइनस एट मतलब माइनस सिक्स, तो which is minus twelve plus six, minus twelve plus six is equal to minus six, that is our answer. ये इस determinant की वैल्यू हो गई जब मैंने सेकंड रो के अबाउट एक्सपेंड किया है, है ना, सेकंड रो के अबाउट एक्सपेंड करेंगे तो determinant की वैल्यू ये आ रही है। ओके, आर वी क्लियर? चलिए आगे बढ़ा जाए। तो वैल्यू ऑफ दिस determinant, इस determinant की हमें वैल्यू बतानी है। तो जब भी अपन determinant की वैल्यू निकालें तो उस रो या कॉलम के अबाउट एक्सपेंड करो जहां पे मैक्सिमम नंबर ऑफ जीरोस है। तो आप चाहो तो इस कॉलम के अबाउट एक्सपेंड कर सकते हो, या आप चाहो तो सेकंड रो के अबाउट एक्सपेंड कर लो, किसी के थ्रू भी एक्सपेंड करो। तो अगर मैं इस कॉलम के अबाउट एक्सपेंड करता हूं तो सबसे पहले इस एलिमेंट को पकड़ूंगा वन, वन को खुद के ही कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करूंगा। अब इसका कोफैक्टर क्या है, इसका कोफैक्टर है सी वन थ्री, ठीक है, प्लस जीरो इंटू, है ना, zero into C two three plus zero into C three three. अब C two three zero into zero into ये तो जीरो ही बन जाएगा, मतलब सी वन थ्री ही अपना आंसर होने वाला है। और सी वन थ्री क्या होगा, C one three M one three के ही इक्वल होगा, right. C one three and M one three are equal to each other because यहाँ पे I plus J is an even number, तो इसलिए आपस में दोनों इक्वल हो चुके हैं। ओके, तो एम वन थ्री की वैल्यू देखो कितनी आ रही है, मतलब इसका माइनर, इस एलिमेंट का माइनर क्या हो जाएगा, रो कॉलम डिलीट किया तो determinant बन रहा है five zero, minus ten and three का determinant, which is five three ज़ा fifteen, fifteen minus zero that is equal to fifteen only. ये हमारा आंसर हो गया। तो समझ लो कितना इजी हो गया इसको कैलकुलेट करना, बहुत ज़्यादा इजी हो गया कैलकुलेट करना अगर अपन इस कॉलम के अबाउट जा रहे हैं, क्योंकि ये दोनों तो जीरो जीरो है, ये दोनों एलिमेंट जीरो है, तो इसको अपने कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करोगे जीरो ही बन जाएगा, इसको अपने कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करोगे जीरो ही बनेगा। बस वन को अपने कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करना है, और वन का कोफैक्टर क्या है, है ना, इसका कोफैक्टर वही है जो इसका माइनर है। देखो बच्चा लोग, साइन स्कीम हमें अच्छे से दिमाग में रखनी है, है ना, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। तो पॉजिटिव मतलब कि इसका जो कोफैक्टर है वही इसका माइनर भी है, तो C one three M one three आपस में इक्वल, और इसका माइनर कैलकुलेट करना तो सबसे आसान काम है, छोटू determinant, ठीक है। कैलकुलेट कर लिया, इसकी वैल्यू कितनी आ गई, fifteen. तो that is our answer for this question, which is option B. Simple. Okay, let's move ahead. So always expand the determinant along with the row or column who has the maximum number of elements equal to zero. ऐसी रो या कॉलम के अबाउट एक्सपेंड करो जिसके अंदर सबसे ज्यादा जीरोस हो, है ना। अगर कॉलम थ्री के अंदर सबसे ज्यादा जीरो है तो कॉलम थ्री के अबाउट एक्सपेंड करो। Okay, if any row or column contains all the elements equal to zero then the value of the determinant will be zero. अगर किसी भी रो या कॉलम में सारे एलिमेंट जीरो आ गए, जैसे मैं बोलूं कि थर्ड कॉलम में सारे एलिमेंट जीरो है, यहाँ पे कुछ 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 एलिमेंट्स है, ओके, तो थर्ड कॉलम के अबाउट एक्सपेंड कर लो, दिख रहा है थर्ड कॉलम के अबाउट एक्सपेंड करोगे determinant की वैल्यू जीरो। देखो छह वेज हमने सीखे determinant को एक्सपेंड करने के, there, there are six ways to expand a determinant, क्योंकि तीन तो हो गई रोज, तीन हो गई कॉलम, ठीक है। फर्स्ट रो के अबाउट एक्सपेंड कर सकते हैं, सेकंड रो के अबाउट एक्सपेंड कर सकते हैं, थर्ड रो के अबाउट एक्सपेंड कर सकते हैं, तीन तरीके ये हो गए। फर्स्ट कॉलम के अबाउट एक्सपेंड कर सकते हैं, सेकंड के अबाउट या थर्ड के अबाउट, तीन तरीके ये हो गए। तो टोटल छह तरीके हैं determinant को एक्सपेंड करने के, और इन सबसे आंसर ऑब्वियस सी बात है सेम आने वाला है, है ना। चाहे आप किसी भी रो या कॉलम के अबाउट एक्सपेंड करो, आंसर तो उसका सेम आएगा। आर वी क्लियर? ठीक है, चलिए नाउ बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आपको कुछ बातें सिखा के जाएगा, ठीक है। इसके अंदर आपसे क्या वैल्यू पूछी गई है बच्चा लोग, एक determinant आपके सामने गिवन है और आपसे वैल्यू पूछ रहे हैं A one one into C two one की वैल्यू, ठीक है। ए वन वन को खुद के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं अपन, किसी और रो के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हैं। ए वन टू को सी टू टू से, ए वन थ्री को सी टू थ्री से। बेसिकली हो क्या रहा है यहाँ पे, है ना, कि elements of first row, elements of first row are multiplied multiplied by cofactor of second row, है ना। फर्स्ट रो के एलिमेंट्स को खुद के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई नहीं किया है, सेकंड रो के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, तो वैल्यू क्या आने वाली है। तो ये क्वेश्चन मैंने इसीलिए लिया था ताकि आपको एक चीज सिखा पाऊं कि तो वैल्यू जीरो आएगी कि जब भी हम किसी एलिमेंट, जब भी हम किसी रो या कॉलम के एलिमेंट्स पकड़ लें और उसको खुद के कोफैक्टर के साथ नहीं किसी और रो के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, या मैंने एक कॉलम पकड़ी उसको किसी और कॉलम के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड किया, तो वैल्यू जीरो ही आने वाली है। बस यही सिखाने के लिए सवाल लिया गया था। यहाँ पे चेक कर सकते हो वैल्यू जीरो आने वाली है। देखो सी टू वन कितना हो जाएगा, मतलब इसका कोफैक्टर, तो पहले वैल्यू रख देते हैं C two one, C two one is negative of M two one, ठीक है, C two one is negative of M two one, तो एम टू वन की वैल्यू क्या है, डिलीट किया तो six one four minus seven, six one four minus seven, ठीक है, which is equal to minus seven into six, है ना, तो minus forty two, minus forty two minus four minus forty six, minus of minus forty six plus forty six ये बन जाएगा। ये सी टू वन की वैल्यू आ गई, ठीक है। सी टू टू की वैल्यू निकालते हैं, सी टू टू की वैल्यू एम टू टू के ही इक्वल आने वाली है, है ना। अब इसका माइनर क्या होगा, इस एलिमेंट का जो छोटू determinant है that is determinant of, uh, two one five minus seven, determinant of this thing, which will be equal to, um, two into minus seven which is minus fourteen minus five, है ना, minus fourteen minus five which is equal to minus nineteen. Okay, now let's calculate C two three. C two three will be negative of M two three. Okay, तो what is M two three? Row and column को डिलीट किया तो इसका determinant आ गया negative of M two three. M two three is determinant of two six five four, right. तो फोर टू ज़ा एट, एट माइनस थर्टी ये मिल रहा है अपने को, है ना, फोर टू ज़ा एट, एट माइनस थर्टी मिल रहा है, which is minus twenty two, minus of minus twenty two that will be plus twenty two. Okay, तो C two one, C two two, C two three निकाल ली। अब जो पूछा गया है उसकी वैल्यू चलिए कैलकुलेट कर लेते हैं कि A one one, A one one है two multiplied by C two one, C two one है forty six plus A one two, A one two है six, six multiplied by minus nineteen, okay, plus A one three, A one three की वैल्यू कितनी है वन, one multiplied by twenty two, ठीक है, ए वन थ्री को सी टू थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो one multiply by twenty two. Okay, elements लिख लिए मैंने, A one one, A one one को सी टू वन के साथ मल्टीप्लाई किया, ए वन टू सिक्स है, सिक्स को मैंने सी टू टू के साथ मल्टीप्लाई किया, ए वन थ्री वन है, वन को अपन ने ट्वेंटी टू के साथ मल्टीप्लाई किया। देखते हैं आंसर क्या आना चाहिए। ओके, वैल्यू यहाँ पे जीरो आनी चाहिए। ओके, देखते हैं, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, नाइन्टी टू ये बन रहा है, ठीक है, और ये पाँच और छः ग्यारह, minus one one four plus twenty two, okay, ये मिल रहा है। तो नाइन्टी टू प्लस ट्वेंटी टू ये भी वन वन फोर मिल जाएगा बच्चा लोग, सही बात है। तो one one four minus one one four that will be equal to zero. तो हमने देखा क्या वैल्यू आ रही है, जीरो वैल्यू आ रही है। तो जब भी जैसे इसमें क्या किया गया, फर्स्ट रो के एलिमेंट्स लिए गए, है ना, इस सवाल में देखो हो क्या रहा है, फर्स्ट रो के एलिमेंट्स लिए हैं, एलिमेंट्स ऑफ फर्स्ट रो, ठीक है, elements of first row are multiplied by cofactor of second row. First row के एलिमेंट्स को सेकंड रो के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड किया, वैल्यू आ गई जीरो। इसी तरीके से if elements of row or column are multiplied with cofactor of any other row or column then their sum is zero. खुद के ही cofactor के साथ मल्टीप्लाई किया तो determinant की वैल्यू आ जाएगी, किसी और रो या कॉलम के cofactor के साथ मल्टीप्लाई किया तो उस चीज की वैल्यू जीरो आ जाएगी, है ना। अगर मतलब समझ लो खुद के ही cofactor के साथ मल्टीप्लाई किया है तो वो determinant की वैल्यू देता है, है ना। तो determinant की वैल्यू निकालनी आ गई कि अगर determinant की वैल्यू निकालनी है तो एलिमेंट्स को उठाओ, किसी भी रो या कॉलम के एलिमेंट्स को उठा लो, खुद के साथ ही, खुद के ही cofactor के साथ मल्टीप्लाई करो, ऐड कर दो, determinant की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। बट अगर आपने ये काम कर दिया, ठीक है, कि किसी रो या कॉलम के एलिमेंट्स लिए, किसी दूसरी रो या कॉलम के cofactor के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड किया, तो जो भी आंसर मिलेगा वो जीरो ही मिलने वाला है, ठीक है। अब इसके पीछे और भी रीजंस है, एक तो एग्जांपल देके मैंने समझा दिया कि देखो जीरो ही आ रहा है, आप खुद की मर्जी से कोई भी, कोई भी रैंडम determinant ले सकते हो, किसी भी रो या कॉलम के एलिमेंट्स पकड़ सकते हो और उसको किसी भी रो या अदर रो या कॉलम के एलिमेंट्स के साथ मल्टीप्लाई करके लिख दो, ठीक है, वैल्यू जीरो ही आने वाली है। फॉर एन एग्जाम्पल कि जैसे मैंने A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, तो सपोज किसी भी रो या कॉलम के एलिमेंट्स ले लिए, सपोज मैंने सेकंड कॉलम के एलिमेंट्स लिए, ठीक है, सेकंड कॉलम के एलिमेंट्स क्या हो गए, A one two, A two two, and A three two. Okay, ये सेकेंड रो के सेकेंड कॉलम के एलिमेंट्स ले लिए, ठीक है, A three two, these are the elements of second column. अब मैं किसी और कॉलम के एलिमेंट्स के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर रहा हूं, ठीक है, जैसे इस कॉलम के कोफैक्टर क्या हो जाएंगे, सी वन थ्री, ठीक है, ए वन टू को मल्टीप्लाई किया इसके कोफैक्टर के साथ C one three, A two two को मल्टीप्लाई कर रहा हूं इसके कोफैक्टर के साथ which is C two three, है ना, और ए थ्री टू को मल्टीप्लाई कर रहा हूं इसके कोफैक्टर के साथ which is C three three. Okay, value क्या आने वाली है, ये जो भी वैल्यू आएगी जीरो ही आएगी। ओके, मतलब ये है एलिमेंट्स ऑफ, अगर आप इसको पहचानो तो these are elements of second column, second column. Okay, और ये क्या है, cofactors of of third column elements. Third column के जो एलिमेंट्स हैं उनके कोफैक्टर हैं। तो सेकंड कॉलम के एलिमेंट्स लिया, उसको थर्ड कॉलम के अगर एलिमेंट के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके ऐसी कोई एक्सप्रेशन लिख दूं, उस एक्सप्रेशन की वैल्यू जीरो ही आने वाली है। ओके, ये रूल है, क्लियर। तो इस रूल को अपने दिमाग में रखना है ना बच्चा लोग। चलिए अब प्रॉपर्टीज ऑफ determinants की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है, प्रॉपर्टीज पे अपन बहुत खेलेंगे, प्रॉपर्टीज के ही मेजर क्वेश्चन आते हैं। पहली property, the value of the determinant remains unchanged if its rows and column are interchanged. अगर रोज एंड कॉलम को इंटरचेंज कर दिया, रोज को कॉलम बना दिया, कॉलम को रोज बना दिया, तो determinant की वैल्यू पे कोई फर्क नहीं आएगा। इसी को ही अपन ट्रांसपोजिंग भी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, ट्रांसपोजिंग। देखो क्या हो रहा है कि फर्स्ट रो जो है उसको मैंने फर्स्ट कॉलम बना दिया। फर्स्ट रो में A one B one C one बैठा था, अब वो फर्स्ट कॉलम में है। जो सेकंड रो है उसको सेकंड कॉलम बना दिया, जो थर्ड रो है उसको थर्ड कॉलम बना दिया। तो आप समझ रहे हो, ऐसे पलट दिया इस determinant को, ऐसे फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम, सेकंड रो को सेकंड कॉलम, थर्ड रो को थर्ड कॉलम, इस तरीके से बना दिया। तो रोज को कॉलम बना दिया गया है, है ना, या फिर ऐसा समझो कि कॉलम को रोज बना दिया गया है, ऐसे भी समझ सकते हो। तो बेसिकली रोज एंड कॉलम को इंटरचेंज अगर कर देते हो तो determinant की वैल्यू पे कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है, है ना। दोनों के determinant की वैल्यू सेम होने वाली है, जो कि बहुत ज्यादा ऑब्वियस भी है, वेरी वेरी ऑब्वियस कि देखो A one B one C one को किससे मल्टी, अगर यहाँ पे फर्स्ट रो के अबाउट एक्सपेंड कर दो तो ए वन क्या होगा, ए वन खुद के को फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई हुआ, प्लस बी वन क्या होगा, खुद के को फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई, सी वन को मैंने खुद के को फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, है ना। ओके, इज इक्वल टू, अब वही चीज यहां पे कॉलम में बैठ गई, इसके कॉलम के अबाउट एक्सपेंड करके देख लो, है ना, जो रो के अबाउट एक्सपेंड कर रहे हो और आपने यहाँ पे वैल्यू निकाली है, और इसको भी अगर एक्सपेंड करके जो वैल्यू निकालोगे वो सेम वैल्यू आने वाली है, जो कि प्रॉपरली विजिबल भी है, साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पे ए वन को मल्टीप्लाई करेंगे इसको खुद के कोफैक्टर के साथ में। अब इसका कोफैक्टर वही है ना, इसका determinant देखो, यहाँ पे भी इसका कोफैक्टर इसी का determinant आ रहा था, B two C three minus B three C two, और यहाँ पे भी B two C three minus B three C two, तो ए वन का कोफैक्टर वही है सेम टू सेम, है ना। वही बी वन का भी कोफैक्टर वही है, सी वन का भी कोफैक्टर वही है। ओके बच्चा लो, तो इसलिए delta and delta transpose are equal to each other. The value of a determinant and the value of the transpose of that determinant are equal to each other. Okay, delta T is also denoted by delta dash. Delta T को कई बार, है ना, या तो इसको अपन डेल्टा टी से डिनोट करते हैं या डेल्टा डैश से भी डिनोट कर दिया जाता है। ओके, तो समझ में आ गई बात है, ये ट्रांसपोज है, जैसे कि ये क्वेश्चन है, है ना, इसकी वैल्यू निकालते हैं। चलो इसकी वैल्यू निकाली जाए तो क्या बनेगा, two multiplied by minus one into zero into one into zero, तो टू इंटू जीरो बन रहा है। Okay, zero multiplied by anything is zero only, plus minus four multiplied by four into one, है ना, माइनस फोर को किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और four into one four, minus of minus two, four plus two, इससे मल्टीप्लाई किया जा रहा है। तो देखो determinant की वैल्यू आएगी, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, four plus two six, six into minus four minus twenty four, तो determinant की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस ट्वेंटी फोर आ गई। अब सपोज मैं इसका ट्रांसपोज ले लेता हूं और उसकी भी वैल्यू आपके सामने ही कैलकुलेट करके दिखा दूंगा। इसका ट्रांसपोज क्या हो जाएगा, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में आ गई टू जीरो माइनस फोर, ये फर्स्ट कॉलम में आ गई। सेकंड रो जो है फोर माइनस वन जीरो, वो सेकंड कॉलम में आ गई फोर माइनस वन जीरो। जो थर्ड रो है टू वन जीरो, वो थर्ड कॉलम में आ गई टू वन जीरो। अब इस determinant की वैल्यू कैलकुलेट करो, ठीक है। मैं तो बोल रहा हूं फिर से आप जैसे इसमें फर्स्ट रो के अबाउट एक्सपेंड किया था, यहाँ पे भी एक काम करो, फर्स्ट कॉलम के अबाउट एक्सपेंड कर दो, है ना। सेम ही एलिमेंट्स दिख रहे हैं जो यहाँ पे फर्स्ट रो में थे, वही एलिमेंट्स यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में बैठे हैं, इसके अबाउट एक्सपेंड कर दो। तो इसके अबाउट एक्सपेंड करेंगे तो देखो टू मल्टीप्लाई हो रहा है, minus one into zero into one into zero, मतलब जीरो से, फिर जीरो किसी से भी मल्टीप्लाई हो जीरो ही बन जाएगा, plus minus four multiplied by minus four multiplied by its cofactor which is four into one which is four minus of minus two, तो which is again six into minus four minus twenty four. Okay, तो determinant की वैल्यू पे कोई भी फर्क नहीं पड़ा, determinant की वैल्यू पे कोई फर्क नहीं पड़ा। आर वी क्लियर? ठीक है, सिंपल।
Now if any two rows or columns of a determinant are interchanged then sign of the determinant changes. अगर हम दो रो इंटरचेंज कर दे determinant की या फिर कोई भी दो कॉलम हम लोग इंटरचेंज कर दे तो determinant का साइन बदल जाएगा। ओके, इसी ऑपरेशन को अपन ऐसे डिनोट करते हैं। ये हो गया रो इंटरचेंज का ऑपरेशन, ठीक है, कि R I is interchange by R J and ये हो गया कॉलम इंटरचेंज का ऑपरेशन, है ना। तो for odd number of interchanges value changes by sign and for even number of interchanges the value remains the same. समझेंगे इस बात को, बहुत आसान है। देखो अगर कोई determinant है जिसके एलिमेंट्स ए, सपोज ऐसा है A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three. Okay, इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे हम लोग। वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे? ए वन मल्टीप्लाई होगा इसके माइनर से, ठीक है। ए वन किससे मल्टीप्लाई होगा? A one will be multiplied by minor of B two C two B three C three. Minus B one multiply होगा इसके माइनर से। ओके, ए वन को खुद के माइनर से मल्टीप्लाई किया, बी वन को भी खुद के, है ना, माइनस बी वन को खुद के माइनर से मल्टीप्लाई किया। बेसिकली समझ में आ रहा है ना, मल्टीप्लाई तो खुद के cofactor के साथ ही कर रहे हैं। ए वन को खुद के cofactor के साथ मल्टीप्लाई किया गया है, बट इसका जो cofactor है और इसका जो माइनर है वो सेम है। बी वन को खुद के cofactor के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हैं और इसका जो cofactor है वो नेगेटिव ऑफ माइनर है। तो बी वन का cofactor कितना है? बी वन का cofactor है, ठीक है, बी वन का माइनर कितना है, ठीक है, तो माइनर हो जाएगा A two C two A three C three का determinant, है ना, A two C two A three C three का determinant. ओके, बी वन को नेगेटिव ऑफ इट्स माइनर से मल्टीप्लाई किया गया है, है ना। बी वन इस एलिमेंट को नेगेटिव ऑफ माइनर के साथ मल्टीप्लाई किया गया है। क्यों? क्योंकि इसका जो cofactor है वो माइनर का नेगेटिव है। प्लस सी वन को मल्टीप्लाई कर दिया इसके खुद के माइनर के साथ में, क्योंकि जो इसका cofactor है वही इसका माइनर है, तो इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो A two B two A three B three का determinant बन रहा है, right. A two B two A three B three का determinant बन रहा है। तो अभी इस determinant की वैल्यू ऐसी आ रही है एक्सपेंड करने पे। अब सपोज मैं कोई भी दो रो या कॉलम इंटरचेंज कर दिया है ना, सपोज मैं फर्स्ट रो सेकंड रो को इंटरचेंज मार देता हूँ, है ना, या फिर फर्स्ट रो थर्ड रो को इंटरचेंज कर दिया सपोज। अब मैं इंटरचेंज कर रहा हूँ तो इंटरचेंज करने पे फर्स्ट रो के अंदर कौन बैठ जाएगा? फर्स्ट रो के अंदर आ गया A three B three C three. और सेकंड रो में तो कोई चेंजेस नहीं किए हैं, और थर्ड रो के अंदर अब A one B one C one. अब मैंने बोला कि इसकी वैल्यू कैलकुलेट करो जरा, और मैं बोल रहा हूं कि A one B one C one के अबाउट ही एक्सपेंड करो ताकि अपन डायरेक्टली कंपेयर कर पाएंगे ना। यहाँ पे भी A one B one C one के अबाउट एक्सपेंड किया है तो इधर भी A one B one C one के अबाउट एक्सपेंड करो। ओके, तो साइन स्कीम याद है ना, positive negative positive negative positive negative, फिर positive negative positive. Okay, sign scheme कुछ इस टाइप की रहती है। अब ए वन को मल्टीप्लाई करेंगे इसके खुद के cofactor के साथ। अब इसका cofactor क्या हो जाएगा, इसका cofactor वही होगा जो इसका माइनर है, मतलब यही इसका cofactor है, B three C three B two C two का determinant है ना, B three C three B two C two का determinant. ओके, इसका cofactor क्या होगा, है ना, plus B one, B one को मल्टीप्लाई कर रहे हैं इसके cofactor के साथ में। अब इसका जो cofactor होगा वो इसके माइनर का नेगेटिव होने वाला है, तो दैट इज नेगेटिव ऑफ, है ना, B one is multiplied by negative of, या फिर माइनस बी वन लिख दूं मैं यहाँ पे, माइनस बी वन लिखना ज्यादा ठीक रहेगा, minus B one multiplied by its minor which is A three, है ना, determinant of A three C three A two C two plus plus C one multiplied by, ठीक है, C one multiplied by its cofactor which is the determinant of A three B three A two B two, है ना, determinant of A three B three A two B two. Okay, तो इसको एक्सपेंड किया। अब आप खुद कंपेयर करके देखो कि ये एक दूसरे का नेगेटिव हो गया ना यार, देखो यही एक दूसरे का नेगेटिव हो गया, B two C two B three C three, यहाँ पे B three C three B two C two है, है ना। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो समझ में आ रहा है ये बन रहा है B three C two minus B two C three, और ये क्या बन रहा है B two C three minus B three C two. तो these two are negative of each other, right, तो hence they are negative of each other. अगर अपन कभी भी कोई भी दो रो को इंटरचेंज कर दिया या दो कॉलम को इंटरचेंज कर दिया तो वैल्यू नेगेटिव हो जाएगी, बस ये बातें हैं। ओके, जैसे डेल्टा वन ये determinant है, है ना, इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। तो इस डेल्टा वन की वैल्यू कैलकुलेट करी तो कितना बन रहा है, three multiplied by zero into one minus six, है ना, zero minus six, minus of minus four plus four हो जाएगा, multiplied by its minor which is two minus two, okay, और zero multiplied by anything is zero only. तो फर्स्ट रो के अबाउट इसको एक्सपेंड किया है बच्चा लोग, तो थ्री इंटू माइनस सिक्स कितना बन जाएगा, minus eighteen, two minus two यहाँ पे जीरो बन रहा है। तो इधर से ये डेल्टा वन की वैल्यू आ गई माइनस एटीन के इक्वल, ठीक है, this is the value for delta one.
अगर मैं एक दूसरा determinant बनाता हूं डेल्टा टू, इसके अंदर मैंने कोई भी दो रो इंटरचेंज कर दी, ठीक है, जैसे suppose first row second row interchange कर दिया मैंने, first row second row interchange मारा तो सेकंड रो ये थी टू जीरो टू और फर्स्ट रो थी three minus four zero, third row तो एज इट इज है ना। डेल्टा टू में क्या किया गया है कि R one and R two को आपस में इंटरचेंज कर दिया। तो अब इस determinant की वैल्यू आप खुद से कैलकुलेट करके देखना, अब इस determinant की वैल्यू प्लस एटीन आ जाएगी, है ना। आप खुद से कैलकुलेट करके देखना, इसकी वैल्यू माइनस एटीन आई है, अब इसकी वैल्यू प्लस एटीन आ जाएगी क्योंकि दो रोज को इंटरचेंज कर दिया। अब सपोज मैंने डेल्टा थ्री बनाया, फिर से मैंने इंटरचेंज मार दिया, इसमें और इंटरचेंज मार दिया, सपोज कोई दो कॉलम को इंटरचेंज मार दिया मैंने, सी वन सी टू को इंटरचेंज कर दिया, तो सी वन सी टू को इंटरचेंज करके पहली कॉलम दूसरी कॉलम को इंटरचेंज किया, तो सेकंड कॉलम क्या है, zero minus four three, zero minus four three वो पहले आ गए और फर्स्ट कॉलम इधर आ गए टू थ्री वन एंड ये टू जीरो वन। अब इसकी वैल्यू कैलकुलेट करोगे वापस माइनस एटीन बन जाएगी। समझ में आ रही है ना बातें? देखो यार इसकी वैल्यू प्लस एटीन है और यहाँ पे अपन ने दो कॉलम्स इंटरचेंज किए हैं तो इसकी वैल्यू वापस से इसका नेगेटिव होगी माइनस एटीन। तो डेल्टा वन से डेल्टा थ्री पे पहुंचने के लिए अपन ने कितने इंटरचेंजेस किए हैं, ट्वाइस। तो अगर आप इवन नंबर ऑफ इंटरचेंजेस कर रहे हो तो वैल्यू पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। डेल्टा वन की भी वैल्यू माइनस एटीन आई और डेल्टा थ्री की वैल्यू भी माइनस एटीन ही आएगी, ठीक है। मैं कैलकुलेट करके नहीं दिखा रहा, आप खुद से कर लेना, मेरे को तो भरोसा है कि आएगी ये वैल्यू, है ना। तो डेल्टा वन की वैल्यू माइनस एटीन आई, डेल्टा थ्री की वैल्यू भी माइनस एटीन आई, क्योंकि डेल्टा वन से डेल्टा थ्री में अपन दो बार इंटरचेंज कर रहे हैं। तो if you interchange रोज और column even number of times the value does not changes, okay. But if you interchange rows और कॉलम ऑड नंबर ऑफ टाइम्स, जैसे एक ही बार इंटरचेंज मारा या फिर तीन बार इंटरचेंज कर दिया, तो value changes by the sign, है ना, वैल्यू साइन से बदल जाती है, साइन चेंज हो जाता है उसका। आर वी क्लियर? ठीक है। नाउ अगली property, if any two rows और column of a determinant are identical, all corresponding elements are proportional, है ना। अगर कोई भी दो रो या कॉलम आइडेंटिकल है या फिर कोई भी दो या रो या कॉलम प्रोपोर्शनल है तो determinant की वैल्यू जीरो होने वाली है। जैसे कि फर्स्ट एग्जांपल में अपन देखेंगे कि यहाँ पे first row and third row एकदम आइडेंटिकल है, तो इस determinant की वैल्यू जीरो हो जाएगी। और अगर आपको चेक करनी हो सर जीरो कैसे हुई, तो सेकंड रो के अबाउट एक्सपेंड कर दो। सेकंड रो के अबाउट एक्सपेंड करोगे तो देखो E multiplied by its cofactor, अब ई का जब cofacto निकालोगे तो जीरो बन जाएगा, है ना, B C minus B C zero बन गया, ठीक है। तो एक्सपेंड कर लो, Expand about R two, क्योंकि सबसे सिंपल ये रहेगा, सेकंड रो के अबाउट ही एक्सपेंड करके देखना सबसे ज्यादा सिंपल रहने वाला है, ठीक है। सेकंड रो के अबाउट एक्सपेंड किया, देख लिया, E multiplied by its cofactor which will be zero plus F multiplied by its cofactor, वो भी जीरो आएगा, और जी का भी cofacto देखोगे आप जीरो आ रहा है। देखो जी का cofacto क्या है, जिस रो एंड कॉलम में है डिलीट किया, और ये जो छोटू determinant बन रहा है उसकी value A B minus A B zero ही बन रही है। ओके, तो hence we can say that is zero. यहां पे भी देखें तो first column, first column second column proportional है क्या? फर्स्ट कॉलम के एलिमेंट देखो two four six, one is to two is to three ratio, और three six nine, one is to two is to three ratio, ठीक है। तो अगर ये प्रोपोर्शनल है, देखो ऐसा भी देख सकते हैं two is to three, four is to six is also two is to three, six is to nine is also two is to three. Okay, तो अगर दो कॉलम प्रोपोर्शनल है तब भी determinant की वैल्यू जीरो आने वाली है, क्योंकि थर्ड कॉलम के अबाउट एक्सपेंड करके आप क्लियरली देख सकते हो कि 11 मल्टीप्लाइड बाय 11 किससे मल्टीप्लाई होगा, 11 मल्टीप्लाई होगा नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स माइनस थर्टी सिक्स, है ना, thirty six minus thirty six plus, फिर अपन 13 को मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, 13 को मल्टीप्लाई किया, इसके cofacto के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन टू ज़ा एटीन, सिक्स थ्री ज़ा eighteen, eighteen minus eighteen again zero, okay, plus seventeen को मल्टीप्लाई कर दो, थर्ड कॉलम के अबाउट एक्सपेंड कर रहे हैं, तो seventeen multiplied by six to ज़ा ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व, ओके, तो देखो जीरो जीरो जीरो, ओवरऑल क्या आंसर आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो बस आज के लिए इतनी ही प्रॉपर्टी मैं बताने वाला हूं, आगे की प्रॉपर्टीज हम लोग डिस्कस करेंगे बच्चा लोग नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप determinant एक्सपेंड करना सीख जाइए, determinant के ऊपर अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए कि एक्सपेंड कैसे करना है, किसी भी रो या कॉलम के अबाउट अगर आपको एक्सपेंड करने के लिए दिया जाए तो वो आपको आना चाहिए, है ना। बाकी अपन आगे की प्रॉपर्टीज नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करने वाले हैं और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज आने वाली हैं। तो आज के समरी है सेशन की, हमने determinants के बारे में समझा था, order of determinant, expansion of determinant, minor and cofactor and properties of determinants, ठीक है, ये हमने आज की क्लास में सीखा है, है ना। और एक साइन स्कीम भी अच्छे से दिमाग में ध्यान रखना, positive negative positive negative positive negative positive negative positive, ठीक है, ये साइन स्कीम हमें ध्यान रखनी है। एक्सपेंड करते हुए ये साइन स्कीम बहुत ज्यादा काम आ जाती है। जैसे कि अगर मैं एक्सपेंशन कर रहा हूँ, सपोज थर्ड रो के अबाउट एक्सपेंड कर रहा हूँ, या फिर सपोज सेकंड कॉलम के अबाउट एक्सपेंड कर रहा हूँ, ठीक है, तो एलिमेंट्स लिख देते हैं अपन general, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three.
तो एक्सपेंशन अबाउट कॉलम टू, अगर कॉलम टू के अबाउट मुझे एक्सपेंशन करना है तो expansion about column two, about column two, तो कॉलम टू के अबाउट एक्सपेंड करना है तो अब मैं कोफैक्टर के टर्म्स में ना करके डायरेक्ट Minors के टर्म्स में एक्सपेंड कर सकता हूं। कैसे कि नेगेटिव का साइन यूज करना है ए वन टू के साथ, negative of A one two into its minor, positive का साइन यूज करना है ए टू टू के साथ, positive of A two two into its minor, and negative का साइन यूज करना है ए थ्री टू के साथ, तो negative of A three two into its minor. Okay, इस तरीके से कॉलम टू के अबाउट एक्सपेंड कर दिया, क्योंकि माइनर निकालना ज्यादा इजी है अपने लिए, है ना। कोफैक्टर के अंदर फिर सोचना पड़ेगा, है ना, माइनर निकालना ज्यादा इजी है। माइनर निकालने में कुछ भी बड़ी बात नहीं है। जैसे अगर ए थ्री टू का माइनर निकालना है तो जिस रो एंड कॉलम में उसको डिलीट करो, ये जो छोटू determinant है ये वही इसका माइनर है। ओके, तो ये साइन स्कीम ध्यान रहेगी तो एक्सपेंशन आपके लिए बहुत ईजी रह जाएगा। किसी भी कॉलम या रो के अबाउट आप एक्सपेंड कर सकते हो साइन स्कीम से। तो एक determinant उठाओ, कोई भी जनरल determinant, उसको हर रो या कॉलम के अबाउट एक्सपेंड करके देख लो, अच्छे से दिमाग में बैठ जाएगा कि कैसे एक्सपेंशन करना है। क्योंकि नेक्स्ट क्लास में अपन लोग प्रॉपर्टीज के बारे में मेजरली डिस्कस करेंगे। ओके, बहुत ईजी चैप्टर है, determinant छोटा चैप्टर है और बहुत इंपॉर्टेंट है JEE पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। JEE mains एंड एडवांस में इतने ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं इस चैप्टर से, तो इस चैप्टर को अपन बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बढ़िया से करेंगे और पढ़ते रहो यार, बहुत अच्छे से पढ़ाई करो, ठीक है। बस ये याद रखना कि आज से एक साल बाद में, दो साल बाद में तुम्हारे लिए एक बहुत अच्छी ज़िंदगी तुम्हारा इंतजार कर रही है, जहाँ पे तुम बहुत कुछ सीखोगे, है ना। बट तब तक के लिए अपने को खुद से मेहनत करनी है, घर पे बैठ के, एक चार दीवारी में बैठ के खुद से पढ़ना है बहुत अच्छे से। ओके, तो पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं बच्चा लोग अगली क्लास में। Till then take care of yourself, tata, bye bye, have a great day guys.